तो लीजिए सुनिए ASHAPURNA DEVI द्वारा रचित उपन्यास प्रथम प्रतिश्रुति का चौथा अध्याय। इसके आगे के अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे। लिंक आपको एंड स्क्रीन तथा आई बटन पे मिल जाएगा, आप वहां जा कर के चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आई बटन में प्रथम प्रतिश्रुति में ए, का दू, दूसरा भाग जो है स्वर्णलता, जो सत्यवती की बेटी है, उसके भी सारे पार्ट्स आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। लिंक आपको आई बटन में ही मिल जाएगा, आप वहां जा कर के चेक कर सकते हैं।
लड़की के ब्याह के समय जमाता का रूप देख लिया जा सकता है, कुल देख लिया जा सकता है, अवस्था देख ली जा सकती है, लेकिन उसके सारे परिवार परिजन की प्रकृति वो तो नहीं देखी जा सकती। रामकली ने बेटी को गौरीदान किया है। लड़का खोजने के समय दीना तारनी ने कहा था, तुम्हारे तो बस एक ही लड़की है, उसे पराए घर क्या देना, कोई सुंदर सा कुलीन लड़का ढूंढ लाओ और घर जमाई रखना। भुवनेश्वरी भी सास की आड़ में राय सुनने के लिए धड़कते दिल से बैठी थी, लेकिन रामकली ने उनकी आशा पर पानी फेर दिया। बोले, घर जमाई? छी छी छी। भय को जिद में बदलकर दीना तारनी ने कहा, क्यों, लोग क्या कहेंगे? लोग क्या ऐसा नहीं करते? लोग तो जाने पता नहीं क्या क्या करते हैं, लेकिन बहू के जो और बाल बच्चा होगा ऐसा लक्षण तो दिखता नहीं। जन्म पत्रों में भी एक ही संतान है, ऐसे में तुम्हारी जमीन जायदाद तो जमाई को ही मिलेगी, शुरू से उसे गढ़ गढ़ कर तैयार करने से। तीखे प्रतिवाद से रामकली ने मां को चुप करा दिया। रासू के रहते, उसके भाइयों के रहते जगह जायदाद जमाई की होगी? यह बात तुमने जबान पर कैसे लाई माँ? छी छी, सत्य अपने बाप के टुकड़ों पर क्यों पलेगी? ऐसा लड़का ढूंढूंगा कि जमाई को ससुर की संपत्ति का लोभ ना हो। और रामकली ने अपनी वह बात रखी थी। ऐसी जगह लड़की की शादी की उन लोगों को ससुर की संपत्ति पर लोभ करने की जरूरत ही नहीं, उन्हें काफी कुछ है। वह भी बाप का एक ही लड़का है। सुना बाप थोड़ा कंजूस है, उसका क्या किया जाए, सब कुछ क्या निर्दोष होता है? चांद के टुकड़े सा जमाता, परम कुलीन, इससे ज्यादा और क्या देखा जाता। लेकिन लोभ क्या आदमी जरूरत समझकर करता है? रामकली ने स्वप्न में भी क्या सोचा है कि उनके परम कुलीन समधी जी उनकी संपत्ति पर गिद्ध दृष्टि लगाए बैठे हैं? ऐसा लोभ कि रामकली का मर जाना ही उनके लिए काम्य है। उम्र में रामकली से दस साल के बड़े ही हैं, तो उन्हें आशा है कि वे सदा रहेंगे। और रामकली को इन बातों का पता नहीं, सिर्फ इतना ही मालूम है कि जमाई पढ़ लिख रहा है, जानकर संतुष्ट हुई। मल्लेच विद्या को हे माने, रामकली में ऐसा कुसंस्कार नहीं, सीखे अच्छा है, आजकल तो मल्लेचों का ही तो राज है।
लक्ष्मीकांत बनर्जी चल बसे। पुण्यवान पुरुष नियम का शरीर ना भोगे ना भुगाया, होशो आवाज के साथ चल दिए। सवेरे भी जैसे करते थे, स्नान किया, फूल तोड़ा, पूजा की। पूजा पर से उठे तो बड़े लड़के को बुलाकर कहा, आज तुम लोग जरा सवेरे सवेरे खाना पीना कर लो, मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही, लगता है पुकार आ पहुंची। बड़ा लड़का अचकचा करता आंकने लगा, शायद समझ ही नहीं पाया कि उनकी तबीयत खराब होने से इनका खाना पीना कर लेने का कौन सा संबंध है और इस पुकार का ही क्या मतलब। लड़के के उस सूधेपन में लक्ष्मीकांत हंसे, हंसकर कहा, खा पीकर दोनों भाई आकर मेरे पास बैठना, कुछ उपदेश दे जाऊंगा। अवश्य, उपदेश देने का कोई अधिकार नहीं है, जानता ही कितना हूँ, दुनिया को देखा ही कितना है, फिर भी उम्र की अभिज्ञता है। बहुरानियों से जाकर कह दो भोजन में प्रकार के पीछे जिसमें विलंब ना है हो। बाप सिर्फ उन्हीं के खाने को कह रहे हैं और अपना। बड़े बेटे ने रूंधे गले से कहा, आपका भोजन, आपका भोजन कब बनेगा? लो बेवकूफ लड़के, विचलित क्यों हो रहे हो? आज मेरी पूर्णिमा है, अन्न आज नहीं, थोड़ा सा फलाहार कर लूंगा। नारायण का प्रसाद, प्रसाद से चित्त की देह की शुद्धि होती है। बड़ा लड़का छोटे के पास गया, जाकर टूट पड़ा। उसके भीतर महल की स्त्रियों को पता चला। कुछ ही देर में सारे घर में शोक की छाया उतर आई। किसी ने अविश्वास नहीं किया, किसी ने हास्य कर समझा उड़ा नहीं दिया। इसे निश्चित और अमोघ समझकर सब मायूस हो गए। यह संवाद देखते ही देखते तमाम फैल गया, क्योंकि आग कभी एक ही जगह सीमित नहीं रहती। चारों ओर बात फैल गई। बनर्जी जी चले। गोया बनर्जी विदेश भ्रमण को जा रहे हैं। नाव किराए पर ठीक हो गई है, संगी साथी कहीं तैयार खड़े हैं। आंगन में तुलसी चौरा के पास उनकी अंतिम शैया बिछा दी गई। तकिए पर सिर रखकर दोनों हाथ छाती पर जोड़े बनर्जी सीधे लेटे हुए हैं। ललाट पर चंदन से लिखा हरिनाम, दोनों पलकों और कानों में चंदन सना तुलसी का पत्ता, छाती पर हाथ की लिखी छोटी सी एक पोथी। लक्ष्मीकांत को अपने हाथ की लिखी पोथी गीता के कुछ श्लोक रोज पाठ करते थे, उसे साथ दे दिया जा रहा है। यात्रा काल में कोई छुएगा नहीं, यात्री की मनाही है। उनके बिस्तर से हटकर आसपास बैठे हैं लड़के टोले के मुख्य मुख्य व्यक्ति। लंबे घूंघट में अंतःपुरिकाएं हैं, करीब में बैठी चुपचाप आंसू बहा रही हैं। जब तक मौत की घड़ी ना आए जोर से रोने की गुंजाइश भी नहीं, इसकी भी मनाही है। रुलाई आत्मा की ऊर्ध्वगति की बाधा है। बनर्जी पत्नी भी उस मनाही को मानती हुई चुपचाप रो रही है। घोषाल आकर खड़े हुए, कांपते हुए गले से कहा, जनक राजा की तरह चल दिए बनर्जी। लक्ष्मीकांत ने हंसते हुए धीमे से कहा, विदेश से स्वदेश, विमाता के पास से अपनी माँ के पास। उसके बाद लड़कों को देखकर बोले, तारक भ्रम, अर्थात व्यर्थ की बातों में समय क्या बिताना। नमो नारायणः नमो नारायणः हरि नाम केवलम। लक्ष्मीकांत ने धीरे धीरे पलकें बंद की। तुलसी के पत्तों ने पलकों को ढक दिया। सांसों के उठने गिरने के साथ साथ अंदर अंदर नाम जप चलता रहा। एक समय सांस थम गई।
उम्र हो चुकी थी उनकी, भोगा भी नहीं, भोगाया भी नहीं, चल दिए। इसमें कोई दुख की बात नहीं, कम से कम दुख करना तो उचित ही नहीं। आदमी तो मरने के लिए ही दुनिया में आया है। अपने इस अंतिम और सबसे अच्छे काम को यदि वह निपुणता से, निर्दोष भाव से कर जा सके, इससे और खुशी की बात क्या हो सकती है? ना लक्ष्मीकांत की मृत्यु से कोई दुख नहीं, फिर भी सगे संबंधियों को तो दुख हुआ। माया में बंधा जीव दुख पाए बिना जाए कहा, लेकिन निकट आत्मीय न होते हुए भी एक इस मृत्यु के दुख के सागर में उतरने लगी। वह थी शारदा। श्राद्ध में नए नातेदारों को बनर्जी के लड़कों ने न्योता भेजा और नियम भंग तक रहने का अनुरोध करते हुए रासू को लिवा लाने के लिए आदमी भेजा। तुलसी के लहजे से कहे तो शारदा के माथे पर ईंट दे मारी, ले कल जाएगा और बात दिन भर चल रही है। खबर पाते ही रामकली जाकर देख आए हैं और लौकिकता के नाते जो चाहिए भेज दिया और काफी ही कुछ भेजा। अब रासू के साथ कोई जाएगा? श्राद्ध की सभा प्रणामी और घाट नहान के लिए सबके कपड़े ले जाएगा। नियम भंग के दिन तालाब में जाल डाला जाएगा, मछली भेजी जाएगी। रासू की सासों के लिए आलता पान सुपारी जाएगी। तमाम दिन यही बातें चल रही थी। शारदा को लग रहा था सब में जैसे अति हो रही है। उसके बाप की चाची जी जो उस पर मरी तो कहा इतना तो नहीं हुआ, जाने दो, पैसे हैं लुटाएंगे, लेकिन शारदा का खास तालुका न बिक जाए इस मौके पे। रात के सिवाय बोलने का उपाय नहीं। धड़कते दिल से गृहस्थी के काम काज करती करती घड़ियां गिनती रही। फिर भी उन लोगों की अकल है, दिन ही दिन में लिवा नहीं ले गए, एक रात हाथ में है। इस घर में खाते पीते आधी रात हो जाती है, तो भी आखिर वह मांगी हुई घड़ी आ ही गई। अब दरवाजे का हुड़का लगा दिया जा सकता है। सारे संसार से अलग होकर दोनों जने पास पास बैठ सकते हैं। झट से बोलने की आदत शारदा की नहीं है। पहले तो वह दिए की बाती को उकसाती है, उस पर कटोरा रखकर बच्चे का दूध गर्म करती है, बच्चे को जगाकर दूध पिलाती है, उसके बाद थपथपाकर उसे सुला देती है। अब इस तरफ आकर पैर लटकाकर बैठती है, लंबा सा एक निश्वास छोड़ती है और तब कहती है, हम्म तो जा रहे हो रासू? अवश्य इस प्रश्न के लिए ही तैयार था, इसलिए निर्लिप्त भाव से बोला, इसके सिवाय तो कोई उपाय नहीं। उपाय खोजते फिर रहे थे शायद। तीखा व्यंग। खोजता क्या फिर, जानता ही तो हूँ कि छोड़ने छाड़ने का रास्ता नहीं है, कोशिश कर रहे तो छुटकारा मिल सकता है। शारदा ने और तीखी सुई चुभी। कैसे? रासू ने जरा तुनक कर कहा, तबीयत खराब होने का बहाना करके कोई खींचकर तो नहीं ले जा सकता। रासू, ऐसा तगड़ा शरीर लिए क्या बहाना बनाऊं? इस खोज से शारदा डरी नहीं, झुकी नहीं, बेझिझक बोली, कोशिश से क्या नहीं हो सकता। दूध तुम्हें बर्दाश्त नहीं, चुपचाप दो तीन सेर कच्चा दूध पी लेते तो फौरन बार बार मैदान जाने की नौबत आ जाती, तभी सभी समझ जाते कि बीमार है और बड़ों से झूठ बोलना भी नहीं होता।
लेकिन यह झूठ के सिवाय और क्या है? झूठ न बोलकर झूठा आचरण करना। नीति वागीश रासु ने और जोर देकर कहा, रुको रुको, ऐसा तो भी करते हैं नहीं हजरत। जेठ जी के यहाँ से पासा खेलकर देर से लौटते वक्त सदर दरवाजे से ना आकर पिछवाड़े की राह क्यों आते हो? सुनो जरा। मझले चाचा ने संस्कृत पढ़ने के लिए जो टोल ठीक कर दिया था, महीने में दस दिन तो वहां जाते ही नहीं। यह बात किसी से कहते हो? रोज रोज यहाँ वहां का चक्कर नहीं काटा करते हो? चलो मुझे धर्म का पाठ पढ़ाने मत आओ। मैं किसी को कुछ सिखाने दिखाने नहीं जाता। गुरुजनों का जो आदेश होगा वही मानूंगा। सो तो तुम मानोगे ही। वहां मधु जो है, नए बगीचे का नया फूल, पटरानी। फिजूल की बातें न करो। हाँ फिजूल की ही बात है। शारदा ने एक निश्वास के साथ कहा, मेरा बदन छूकर प्रतिज्ञा की थी ना, वह बात याद है? क्यों नहीं, लेकिन मैं तो वहां जमाई षष्ठी का न्योता खाने नहीं जा रहा हूँ। जा रहा हूँ एक गणमान्य व्यक्ति के श्राद्ध में। उसके साथ मेरे भी श्राद्ध पिंड की व्यवस्था हो रही है, यह मैं खूब समझ रही हूँ। अब की वे ल, लोग लड़की को भेजने की बात जरूर करेंगे। रासू ने जैसे बिगड़ कर कहा, तुम्हारी जैसी बात। आपसे कोई लड़की भेजने को कहता है? कहता क्यों नहीं? क्षेत्र विशेष में कहता है, सौत पर दी गई लड़की के लिए कहता है। मैं कहता हूँ उसकी उम्र भी होगी ससुराल बसने की, तब तो। तुम तो बस रात दिन रस्सी देखकर सांप के डर से डरती हो। उम्र? शारदा झंकार उठी। लड़कियों की के उम्र होते कै दिन लगते हैं? दस पार हुआ नहीं की उम्र। मजरे चाचा की कड़ाई और डांट डपट भी तो गई। उन्होंने उम्र हुए बिना ही अपनी लड़की को विदा किया ना। गुरुजन के काम को शिकायत ना करो, वजह थी इसलिए उन्होंने वैसा किया। शारदा लेकिन रुकने की नहीं, झुकने की नहीं। उसने भी बात पर बात दी, तुम्हारी दूसरी बीवी को ससुराल लाने की भी कोई कारण निकल आएगा, मगर यह बात गांठ बांध लो, नई बहू यदि आई तो एक दरवाजे से वह अंदर आएगी और दूसरे से मैं घड़ा डोरी लिए निकल पड़ूंगी। यह हथियार अचूक था। अब की रासू काबू हो गया। समझौते के सुर में बोला, अच्छा इतना बना बनाकर दुख को बुला लाने की जरूरत है? यह तो कहो दादा ससुर के श्राद्ध में जा रहा हूँ, भोज भात खाकर चलाऊंगा। मैं किसी को लाने के लिए थोड़े ही जा रहा हूँ, यही याद रहे। शारदा ने सहसा रासू का एक हाथ खींचकर बच्चे के माथे से लगाते हुए कहा, इस बात की कसम खाकर जाओ। छी छी, भलियारी तुम्हारी बुद्धि की, बच्चे के माथे पर हाथ। शारदा ने बेखटके कहा, इसमें डरना क्या? मुझे मुन्ने के माथे पर हाथ रखकर कसम खाने को कहो। जीवन में मैं हरगिज पर पुरुष की नजर नहीं उठाकर ताकूंगी। एक कसम एक सौ बार खा सकती हूँ। खूब कही, वह और बात है, यह एक बात और क्या। मेरे सिवा संसार की और सभी स्त्रियों को पर स्त्री सोचने कष्ट नहीं। वाह, जिसे अग्नि और नारायण को साक्षी रखकर ग्रहण किया। ओ, शारदा झट उठ खड़ी हुई, दरवाजे का हुड़का खोल दिया, किवाड़ पकड़कर देवी लेकिन एक भयंकर आवाज में बोल उठी, अब तुम्हारे मन की बात जाहिर हुई। इतनी देर तक परेशान न करके पहले ही कह देना था। अच्छा।
रासू को भी अब डर हो गया। वह झट से काट खाट से उतर आया और बोला, आह, तो किवाड़ क्यों खोल रही हो? कहाँ चली? वहीं जा रही हूँ जहाँ छल कपट नहीं, जलन नहीं। और वह झट कमरे से बाहर निकलकर अंधेरे में खो गई। ना करने को अब कुछ नहीं रहा। वे बस शोभ से कुछ देर तक आंगन के उस कसौटी काले अंधेरे की तरफ देखते रहने के बाद धीरे से किवाड़ को भिड़ाकर रासू खाट पर आ बैठा। पसीना छूटने लगा, गर्मी से नहीं, आतंक से। बरामदे में चटाई पर एलोकेशी बहू के बाल बांध रही थी। देर से बांध रही थी। वही दोपहर को बैठी थी और अब बेला झुकाई। उन्होंने प्रण किया हो कि अपने जीवन की चरम कुशलता आज दिखाकर ही रहेंगी। बहू को सामने बैठलाकर उसके पीछे घुटने के सहारे ऊंची होकर बैठी थी। चेहरे का भाव कठिन सा। उधर कसाई से सत्यवती की नसें फूल रही थी। बल, बालों की जड़ें सिर के चमड़े से निकल आना चाह रही थी। गर्दन बहुत पहले से ही टन टन करने लगी थी। अब रीढ़ में कुछ बेचैनी सी भी होने लगी। लेकिन उसके केश विन्यास में जिस अनोखी शिल्प रचना की चेष्टा चल रही थी, उसके शीघ्र समाप्त होने की आशा नहीं थी। लेकिन केवल एलोकेशी की अक्षमता को ही जिम्मेदार बनाना ठीक नहीं। जिम्मेदार वह पक्ष भी था। सत्यवती के बाल जैसे अड़ियल घोड़े हों, हरगिज कायदे में नहीं आना चाहते। लंबाई में छोटे और फैलाव में घने घुंघराले बाल खुले रहने से देखने में जितने ही सुंदर लगते हो, चाहे बांध कर उनका जूड़ा बनाने में मुश्किल पड़ती थी। बड़ी मुश्किल। उसकी जड़ बांधते बांधने जाओ और फट से खुल जाते। तीन गोची तक किसी तरह उन्हें लाया भी जाए तो पाँच, सात या नौ गोची तक और किया ही नहीं जा सकता। लेकिन एलोकेशी ने आज ठान लिया, सात गोची का खोपा बांध देंगी। इसलिए दो तीन बार नाकामयाब होने के बाद काले धागों के एक मोटे गुच्छे से बालों की जड़ को उन्होंने ब्रह्म तालु तक किसी तरह जी जान से बांध ही डाला और अब सात गोची के सात हिस्सों को संभालने की कोशिश करने लगी। देर से चल रही थी वह कोशिश, इससे सत्यवती का वही हाल था। बड़ी देर तक काबूसी बैठी रही। अब अब वह दोनों घुटनों को मोड़कर छाती के पास लाकर बैठ गई, क्योंकि पैरों में झुनझुनी होने लग गई थी। मुंह आसमान की ओर था, मुंह पर पहनावे की नीलांबरी का अचरा पड़ा था। मुंह पर आंचल डाले बिना उपाय नहीं, क्योंकि बाल बांधते वक्त घूंघट नहीं काढ़ा जा सकता और वह जीता जागता मुखड़ा उघाड़ कर भी तो नहीं रखा जा सकता, क्योंकि आसपास कोई ना भी हो और सास चाहे पीछे बैठी हो, आखिर नई बहू ठहरी। इसलिए सत्यवती ने मुंह पर आंचल डाल लिया है, यानी डाल लेने को मजबूर हुई। घूंघट हटाने के पहले ही एलोकेशी ने निर्देश दिया था, चेहरा पर अचरा तो डाल लो बिटिया, तुम्हें तो अकल से वास्ता नहीं, लिहाजा सब साफ साफ बता देना पड़ेगा।
यह क्या सत्यवती के ससुराल में बसने का पहला दिन था? नहीं, उसको आए हुए कोई महीना भर हो गया था, इसलिए उसका सिर अभी तक सास के हाथ नहीं पड़ा था। इतने दिनों तक सौदामिनी ही बहू के बाल बांधा करती थी। सास श्रृंगार कर देती थी मलाई और मैदा से। आज एकाएक एलोकेशी की नज़र पड़ गई। बहू के बाल का बेड़ा जुड़ा बंधा है। देखकर एलोकेशी जल बुन गई। फिर भी निश्चिंत होने के लिए भौं सिकोड़ कर कहा, बहू जरा इधर तो आना। सास के सामने जबान खोलना भी मना है। सो सत्यवती चुपचाप उनके करीब जाकर खड़ी हो गई। एलोकेशी ने झटके से पोतहू की पीठ कर पर के कपड़े को उठाकर जुड़ा देख लिया। अवश्य घूंघट वैसा ही बना रहा। बेड़ा जुड़ा ही तो है। जल भुनकर आवाज दी, सौदी, जिसे हड़बड़ाकर कहते हैं, वैसे ही दौड़ी आई सौदामिनी। देखा नई बहू सिर छाती तक एक किए खड़ी है और मामी उसके पीठ के कपड़े को हाथ से उठाया। मामी की आंखों से चिंगारियां और कपाल पर कुटिल रेखाएं। सौदामिनी ने कहा, क्या कर रही हो? नहीं पूछा, शंका भरी दृष्टि से सिर्फ ताकती रही। ये बहू की पीठ पर हुआ क्या? लहसुन या कोई चर्म रोग या किसी पुराने गांव का दाग? मामी की तेज निगाहों में कौन सी चीज आ गई? लेकिन ज्यादा देर दुविधा में नहीं रहना पड़ा। एलोकेशी तीखे स्वर में बोलती, मैं पूछती हूँ सौदी, ऐसी बेगारी करने की क्या जरूरत है? सौदामिनी के कलेजे पर से पत्थर उतर गया। जान में जान नहीं, कोई नई बात नहीं, वह सदा सदा का लक्ष्य। सो उसने साहस संभाल कर कहा, क्या हो गया? क्या हो गया पूछने में शर्म नहीं आई? धर्म के सांड जैसी दोनों जून भात का ढेर साफ कर रही है और बदन को हवा लगाती फिर रही है, हया नहीं है जरा भी? दस नहीं बीस नहीं ले देकर एक ही भाई की बहू और उसका बाल इस लापरवाही से बांधा गया। मैं पूछती हूँ इतनी लापरवाही क्यों हुआ क्या, सो तो कहोगी? सौदामिनी ने सहज भाव से कहा और सत्यवती घूंघट के अंदर अवाक हुई सी लगभग थर थर कांपती रही। एलोकेशी के कटु भाषण से नहीं, टोला घूमने वाली सत्यवती को गृहिणियों के मुंह से ऐसी घिनौनी बातें सुनने रहने की आदत थी। रामकली के यहाँ की बातें कुछ सभ्य थी, नहीं तो सजली बुआ साबी बुआ के यहाँ सदा ऐसी ही बातों की खेती होती रहती है। सो सास की उन बातों से नहीं अवाक वह हुई सौदामिनी की सहन शक्ति देखकर। इतने अपमान के बाद भी वह इस सहज रंग से बोली। यही सत्यवती की अदेखी बात थी। कड़वी बातों के बदले कड़वी बात या फिर रोना, सत्यवती यही देखने की आदी है। और सौदा कह रही है, हुआ क्या सो तो कहोगी? एलोकेशी ने कहा, क्या हुआ यह कहकर बताना पड़ेगा? कुछ समझ नहीं रही हो, आंखों देख नहीं रही हो, ये कैसा बाल बांधा है? बेड़ा जुड़ा, छी, इतनी उम्र हो गई, ससुराल आई, बहू के यह जुड़ा नहीं देखा, लानत है। एक तो सिर, उसमें भी बाहर का जुड़ा नहीं बांध पाती तू।
सौदा हंस उठी। जो बाहर के बाल है बहू के, उनसे बाहर का जूड़ा नहीं बनता, कायदे में तो आते ही नहीं। कायदे में नहीं आते? एलोकेशी झंगार उठी। देखती हूँ कायदे में कैसे नहीं आते। बनर्जी गृहिणी के बस में ना आए, दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं। तीनों लोक में एक ही चीज को मैं रास्ते पर नहीं ला पाई, वह तो हो तुम। ठीक है मामी, एक ही तो बहू है तुम्हारी, तुम अपने ही हाथों उसका श्रृंगार करना। फिर क्या था, एलोकेशी उछल पड़ी। ए, क्या कहती है रे सौदी, इतनी हिमाकत? मेरी बात का जवाब, तेरा इतना घमंड, यह घमंड चूर कब होगा? तेरे दुख पर सियार कुत्ते कब रोएंगे? मैं उसी दिन की राह देख रही हूँ, कसम देती हूँ, फिर जो कभी तूने बहू के बालों में हाथ लगाया। बड़ों की कसम नहीं लगती, इसे मानने से नहीं चलता। तुम्हारी जब मर्जी वैसा करो, कभी दोगी कभी भूल जाओगी। क्या बोली मुँह जली, मेरी एक ही बहू है, उसकी बात भूल जाऊंगी? अरे इसमें ताज्जुब क्या है मामी, यह तो तुम्हारी आदत है, लोग अपनी भूख से खाते हैं और तुम तो बहुत बार वही भूल जाती हो, बुलाकर खिलाना पड़ता है। एलोकेशी समझ गई, समझ नहीं सकी यह शिकायत है या बड़ाई। सो उन्होंने भारी गले से कहा, हाँ हाँ मैं भूल जाती हूँ और रोज रोज मुझे बुलाकर सीते हुए से खिला दिया करती है। खिला नहीं देती, लेकिन तुम्हें याद थोड़े ही रहता है। खैर ना सही, सुन ले, आज से बहू के बाल मैं बांधा करूंगी, डोरी काटे सब मेरे कमरे में रख जाना। हाँ चिड़िया काटा दे जाना मत भूलना। दे जाऊंगी दे जाऊंगी। और बहू के बाप ने सोने की कंघी, सांप काटा फूल, यह सब ढेरे जो सिर का गहना दिया है, उन सबको ही वक्त में बक्स में बंद क्यों कर रखा है? सबको निकाल कर खूब अच्छी तरह से बांध देना। वह मैं क्या करूंगी? ना ना करूंगी, इसकी सलाह तुमसे नहीं लेनी। हर बात पर टप टप जवाब। भगवान कोई रोग देखकर तेरी वाक शक्ति क्यों नहीं हर लेते? मैं यही सोचती हूँ तू जन्म भर के लिए गूंगी हो जा, मैं नरसिंह बाबा को प्रसाद चढ़ाऊं। दुहाई मामी, यह सब मन्नत वन्नत ना मांगो, देवी देवता से कहो तो सुनते हैं। गूंगी के बजाय कहो उन्होंने ठूठी बना दिया तो काम काज में तुम्हारा ही मरण होगा। क्या कहा? तू ठूठी हो जाएगी तो मेरी गृहस्थी ठप पड़ जाएगी। घमंड के मारे तेरे पांच पांव हो रहे हैं। अपनी गृहस्थी में कानी उंगली से चला लूंगी, मगर जब तुझे अन्न बस्तर देकर पाल रही हूँ तो कानी उंगली क्यों हिलाऊं? मैं भी तो यही कह रही हूँ, ठूठी हो जाने पर भी अन्न बस्तर तो देना ही पड़ेगा। हाँ पड़ेगा, गरज पड़ी है, खींचकर टोले के बाहर ना कर दूंगी। खैर, सौदामिनी हंसते हंसते सत्यवती को चकित करके वहां से चली गई। सत्यवती बड़े घर की बेटी, अपने इस छोटे से जीवन में उसने बहुत ही चरित्र देखे, मगर ऐसा नहीं देखा। खैर, सवेरे की उसी घटना का नतीजा यह मलयुद्ध है। सत्य के बालों की जड़ बेशक बहुत भारी है और लंबाई में बाल छोटे हैं। काली डोरियों की मिलावट से किसी कदर उन्होंने दो चोटियों को लंबा भी किया तो प्रजापति नुमा बनाने में वे फंसफसाकर खुल गई। और सत्यवती के नसीब का फिर ऐन वक्त पर टन टन करती रीढ़ और झंझनाते पैरों को सहन करने के लिए वह जरा हिलडुल बैठी।
पात्र में तेल की तेल में पात्र जैसी बात हो गई। बंधन ढीला पड़ने की वजह से सत्यवती आराम की खातिर हिली डुली या हिलने डुलने से चोटियां खुल गई, समझ में नहीं आया। एलोकेशी ने देखा बहू हिली और चोटियां खुल गई। सो मेहनत बेकार हो जाने के गुस्से से और सौदामनी की कला कुशलता का कमाल दिखाने की आशा टूट जाने से होशो आवाज कहकर खोकर वह एक अनर्घ ही काम कर बैठी। बहू की सीधी हुई की हुई पीठ पर गुम से एक मुक्का जमा कर कहा, हो गया ना चौपट, पल को भी यदि स्थिर होकर। एलोकेशी की बात पूरी भी ना हो सकी, लम्हे में दूसरा एक प्रलय हो गया। झटके से सास के हाथ से अपने बालों की मुट्ठी छुड़ाकर सत्यवती छिटक कर खड़ी हो गई। यह भूल कर कि सास से बोलना नहीं चाहिए, बोल उठी, आपने मुझे मारा? मुक्का मारने के बाद एलोकेशी जरा जरा सा अनुतप्त हुई थी, लेकिन उस अनुभूति के दाना बांधने के पहले ही आकस्मिक इस बिजली की मार से पहले तो वह मानो बुत बन गई। उन्हें बहू की आवाज़ सुनने का मौका नहीं मिला था, क्योंकि उनसे तो नहीं, उनके सामने भी बहू ने कभी बात नहीं की थी। बात करने का रिवाज ही नहीं। कुछ पूछा तो सिर्फ गर्दन हिलाकर हाँ ना जताया। बात बस सौदामनी से ही करती थी, वह भी एकांत में। रात में वह सो, सोती भी सौदामनी के ही साथ थी। बड़ी हुए बिना तो घर वर का सवाल ही नहीं उठता। सत्य का गला कभी एलोकेशी ने नहीं सुना, वही स्वर आज सहसा कान में वज्र जैसा लगा। बहू का ऐसा तीखा गला, इतनी सी एक लड़की का। अनुताप की भाप धूल होकर उड़ गई। एलोकेशी भी उठ खड़ी हुई, चीखकर बोली, मारा मारा, अच्छा किया मारा, करेगी क्या तू, तू भी मारेगी क्या? सत्य ने तब तक एलोकेशी के बड़े जतन से बनाई सात गोछी चोटियों को खोलना शुरू कर दिया। सिर पर घूंघट नहीं, चेहरे पर का आंचल खिसक पड़ा और वहां दहक रही थी आग। एलोकेशी की बात पर आग से दमकते मुखड़े को फेर कर अवज्ञा के स्वर में सत्य बोली, मैं वैसी नीच नहीं हूँ, लेकिन याद रखिए फिर कभी। हैं? क्या कहा? फिर कभी? गला दबाओ तो दूध निकले, इतनी सी लड़की और इसकी इतनी बड़ी बात। जानती है मार मार कर तुझे रुई सा धुन सकती हूँ। सौदी ला तो ला तो कोई लकड़ी। बहू को सीधा कैसे किया जाता है दिखा दूं दुनिया को। पीठ पर लकड़ी की मार पड़ी नहीं कि सारा तेज निकल जाएगा। मार कर तो देखिए कितनी लकड़ी है। सास की आंखों पर दमकती आंखें रोककर सत्य निर्भीक खड़ी रही। जीवन में गुस्से से बदहवास बहुत बार हुई एलोकेशी, बहुत बार छाती पीटी, गाली शराब दिया, लेकिन ऐसी अवस्था उनके जीवन में कभी नहीं आई। यह अवस्था उनकी कल्पना, उनके स्वप्न से परे थी, इसलिए वह निढाल सी हो गई। सांप की तरह ठंडी आंखों से दुस्साहस उस मूर्ति की प्रतिरूप को देखती ही नहीं। ऐसी अवस्था में कब तक क्या होता कहना कठिन है, लेकिन भाग्य का कौतुक से और एक अघटन घट गया। ऐन इसी नाटकीय क्षण में दाखिल हुआ घर में नवकुमार। दाखिल होते ही वह काठ सा मारा सा रह गया। यह कैसी परिस्थिति!
सांप के हजार फनों से बाल बिखेरे आग बरसाने वाली आंखों से ताकती हुई एलोकेशी के सामने खड़ी है, वह कौन है? नवकुमार की बहू? ऐसा भी हो सकता है? आसमान से गाज नहीं गिर रही, धरती फटकर चौचिर नहीं हुई जा रही, ऐसा ऐसा प्रलयंकर आंधी भी आंधी भी नहीं उठ रही। नवकुमार की बहू नवकुमार की माँ के सामने इस तरह खड़ी है। नवकुमार आया है मगर उसे उसका ख्याल भी नहीं। असंभव, यह तो कोई दूसरी है, पड़ोस की कोई अनचीनी लड़की होगी, हुई होगी कोई खौफनाक सी बात। नवकुमार खांसना भूल गया, हटना बिसर गया, अवाक होकर देखता रह गया। अरे बड़ी भारी मुसीबत है, असंभव कहकर निश्चिंत ही कहाँ हो सकता है। बहू का मुखड़ा देखने का सौभाग्य अभी तक नहीं मिला था उसे, किंतु इधर एक महीने के अंदर कौन ना दस बीस बार झांकी दरस मिला है। कोई देख ले कहीं। फिर भी नवकुमार स्त्री की तरफ देखता रहा। अवश्य पलक मारते भर का देखना, कैमरे की लेंस पल में ही छवि को सदा के लिए पकड़ लेती है। शक्ल ना देखें, अवयवों का ढांचा तो देखा ही है, और देखा है उसने नीलांबरी का आंचल। लिहाजा आंख मूंद कर सूरज को अस्वीकार करना हास्यकर है। यह दमकती मूर्ति पड़ोस की कोई नहीं, उसकी अपनी ही बीवी है। नवकुमार जैसे चुपचाप आया था, यदि वैसे ही चुपचाप वहां से खिसक पड़ता तो शायद नाटक का यह नाटकीय क्षण ऐसे चरम पर नहीं पहुंच पाता। हो सकता है सत्यवती उसी निर्भीक भाव से वहां से हट जाती और एलोकेशी ने जिंदगी में जितनी तरह की गालियां सीखी हैं बैठी बैठी देती रहती। पति और बेटे के आने पर नमक मिर्च मिलाकर उन्हें बहू के दुस्साहस और डिटाई की कहानी कहती, बात आई गई हो जाती। लेकिन निर्बोध अब नव कुमार वही अवाक खड़ा रहा। एलोकेशी की उस पर नजर पड़ गई। आप बरामदे पर, लड़का नीचे। पहले तो उस तरह बेटे का हा किए खड़ा देखकर एलोकेशी बिल्कुल हाँ हो गई। फिर उस हा से एक भयंकर चीख निकली, अरे ओ अभागा छोरा, भीगी बिल्ली सा बन गया है रे, तेरे पैर में जूते नहीं, मार जूतों के यदि इसके चेहरे को चूर दे तो जानू बहादुर बाप का बहादुर बेटा है तू। लेकिन नव कुमार बुत। दूसरे ही क्षण फिर एलोकेशी ने दूसरा सुर अलापा, हाय मेरी माँ, कहाँ हो, देखो देखो बेटा और बेटे की बहू मिलकर मेरी कैसी बेइज्जती कर रहे हैं। अरे ओ नोवा, नीच की बेटी को ब्याह करके तू भी नीच हो गया क्या? खड़ा खड़ा माँ का अपमान देख रहा है तो फिर मार मुझे ही झाड़ू मार, झाड़ू ही मेरे लिए यही सजा है, नहीं तो और क्या मैं अब तक इस बहू को इस घर में खड़ी रहने देती, सिर घुटाकर उसे गर्दनियां देकर निकाल नहीं देती। हाय रे दैया, बहू मुझे मारे और मेरा लड़का खड़ा देखता रहे। अब शायद नवकुमार को होश आया और होश आते ही वह खुले दरवाजे से सरपट भागा।
पोखरे में बैठी सौदा बर्तन मांज रही थी। घाट होकर नवकुमार को वैसे बेतहाशा दौड़ते देख राख से सने हाथ को हिलाते हुए बोली, बात क्या हुई नबू, ऐसे क्यों दौड़ रहा है? नवकुमार ने पहले तो सोचा सौदा की पुकार पर ध्यान नहीं देगा, दौड़ कर सीधे निताई के यहाँ जाकर कहेगा, ला एक लोटा पानी ला। निताई उसका अंतरंग मित्र, मन की ऐसी डांवाडोल हालत में से उसी के यहाँ जाया जा सकता है। लेकिन सौदा के बार बार पुकारने पर क्या सोचकर तो वह ठिठक गया। उसके बाद धीरे धीरे घाट के पास आया। आंधी से गिरे हुए एक ताड़ के पेड़ की जड़ के पास बैठकर रूंधे गले से बोला, मैं अब घर नहीं जाऊंगा सौदा दी। लो सुन लो इसकी बात, मैं पूछती हूँ बात क्या हुई। सर्वनाश, सर्वनाश हो गया। अरे क्या सर्वनाश हो रहा है? सौदा नवकुमार के स्वभाव से परिचित थी, इसलिए ज्यादा डरी नहीं। बोली, क्यों रे, तेरी माँ ने अचानक? माँ ने नहीं सौदा दी, मैंने ही। मैं कह नहीं सकता मैं जिंदा भी हूँ या नहीं। बदन में चिकौटी काट कर देख, पानी में डुबा डुबा कर हाथ की राख मिट्टी धोती हुई सौदा बोली, मामी ने रणचंडी का मुंह मुंह रूप धारण करके तुझे लथेड़ा है क्या? पता नहीं, पता नहीं यह बनाना छोड़, या तो तू बता कि हुआ क्या, फिर जहाँ जा रहा है वहीं जा, तू मर्द है कि औरत? जो दृश्य मैं देख आया हूँ सौदा दी, उसे देखकर बड़े बड़े मर्दों के हाथ पांव पेट में समा जाए। ना, तेरा यह लटपट नहीं जाता। बताना है तो बता, नहीं तो अपनी राह ले। भूत देखा है या डाकू, सो भी नहीं जानती। नव कुमार ने छाती में जोर लाया, टप से बोल गया, माँ और तुम्हारी भाभी मारपीट कर रही हैं। माँ और भाभी क्या कर रही हैं? सौदामनी चौंक गई। कहा तो मारपीट। सौदामनी जरा देर ठकसी रह गई, फिर बोली, मारपीट? मारपीट क्यों कहते रहे? यूं कह कि मामी बहू को पीट रही है और वह देखकर तू मर्द आदमी पिछुआ खुलकर भाग पड़ा। अरे तू औरत होकर क्यों नहीं जन्मा रे, मैं यही सोचती हूँ। चलो देखकर कितनी देर में क्या हो गया, जरा ही देर पहले तो बर्तनों का ढेर लेकर आई हूँ, देख मामी बहू का जूड़ा बांध रही है और पल भर में प्रलय आ गया। सौदामनी जल्दी जल्दी बर्तनों को धोने लगी। मैं आज निताई के ही घर पर आऊंगा सौदा दी, चला। दूसरे के यहाँ कितने दिन रहेगा रे? सौदामनी ने पूछा। जब तक रह सकूंगा। गर्ज की तू आप खिसक पड़ेगा और वह बेचारी पराई की बेटी तेरी माँ से पिटती रहेगी, दूध मुही बच्ची। पराई और दूध मुही बच्ची शब्द से नव कुमार का जी कचोट गया, आंखों में आंसू आ जाने लगा। किसी तरह अपने को जब्त करके बोला, हाँ तो मैं क्या करूं? सौदामनी ने तिरछी नजर से उसे एक बार देख लिया और कहा, ऐसा देखकर नहीं आता तो क्या था? तू देख रहा है या देखकर जितना भी क्यों ना हो, कम से कम कुछ तो अपने को रोकता, मामी को रोकता, मारकर उसे बिल्कुल मुआ नहीं पाती। नव कुमार शर्म छोड़कर झट पलटा, वह तुम जो भी कह लो, मैंने जो देखा पड़ी पड़ी मार खाने वाली वह नहीं है। सौदामनी ने मुस्कुराकर कहा, मुझे भी यही लगता है, मारपीट ना चाहे करे, पड़ी पड़ी मारने कहेगी, मगर तू बता ही नहीं पाया कि हुआ क्या है। मुझे ही क्या खाक मालूम है, घर में दाखिल होते ही देखा दोनों आमने सामने खड़ी हैं, एक सांप सी फुफकार रही है और दूसरी भागिन सी गरज रही है।
सौदामिनी हंसी, वाह, तूने तो नाटकों जैसी बात सीख ली। अच्छा, आगे काम आएगी, तेरी बहू भी तो बड़ी पंडित है। बहू के बारे में जी भरकर सुनने की ख्वाहिश होती है उसे, लेकिन बात से बात को बढ़ाने में जी नहीं जानता। भविष्य को सोचकर रह जाता है, लेकिन कब? बाघिन की शक्ल बार बार मन को धक्का दे रही थी, खौफनाक लेकिन खूबसूरत। कैसी बड़ी बड़ी, कैसी जुड़ी जुड़ी भौएं हैं उसकी। हो सकता है बहू भी माँ जैसी गुस्से लो। वह लाज और झिझक से महज बहू ही नहीं बनी रहेगी। नव कुमार के मन से ठीक मिल रहा था क्या? जाने कैसे एक नुकसान के दुख से जी टन टन कर उठा। माटी के पुतले सी बहू उसे नसीब होती, निरीह सी तो क्या बिगड़ जाता भगवान का, कितनों की तो वैसी बहू होती है। लेकिन सांप के फनों से बिखरे बालों से घिरा वह मुखड़ा, उसमें मानो दिए की लौ सी हो। नव कुमार महज एक पतंगा। सौदामिनी बोली, देखना ज्यादा रात मत करना, हाड़ी अगोरे नहीं बैठी रहूंगी। हाड़ी, रसोई, भात, आज भला ये शब्द काम आएंगे? नव कुमार को गोया यकीन नहीं आता। डरते हुए बोला, अच्छा मैं यहीं रहता हूँ, तुम देखकर मुझे बता नहीं जा सकती? तो फिर मैं निश्चिंत होकर ताश के अड्डे पर जाऊं। अरे वाह, बाबू साहब बैठे रहेंगे और मैं इनके लिए जाकर खबर लाऊंगी। बर्तनों का बोझा सौदा ने कंधे पर उठाया, हाथ में गमछे की पोटली में लोटा कटोरा। जाते जाते छोटे भाई को उसने फिर से भरोसा दिया, बहू की सोचकर जी मत खराब कर नींबू, मामी उसे खून करके निहायत फांसी नहीं मोल लेगी, यही बहू से दुरुस्त करेगी, तेरी बहू ऐसी वैसी नहीं है। खून करके? नव कुमार के कलेजे में कांटा सा चुभा, वह चुप रहा। सौदा ने कहा, सांझ हो रही है, यहाँ मटर, मैं जा रही थी, जा रही। सौदा ने लंबी डगे भरी। बसबारी में कुछ दूर जाने के बाद देखा नवकुमार पीछे पीछे आ रहा है, उद्भ्रांत सा आंखें चल चलाती हुई। मैं भी तुम्हारे साथ चलूं सौदा दी। चलते चलते सौदा ने कहा, क्यों, अभी अभी तो तूने कहा घर नहीं जाऊंगा। जी तो कैसा कर रहा है, बहू ने अगर अब माँ का अपमान किया तो उसे भी तो सजा देनी चाहिए। जबरन किसी का अपमान करने वाली लड़की वह नहीं है नींबू, इसके लिए तू बेफिक्र रह। हाँ, कोई यदि जबरन अपमानित होने आए तो और बात है। बात दरअसल क्या है कि बहू ऊंचे घर की लड़की है, शिक्षा दीक्षा ऊंची है, पढ़ना लिखना जानती है, बड़ी बड़ी किताबें पढ़ डालती है, छंद बना लेती है। हैं, मुझसे मजाक कर रही हो? गरज क्या पड़ी है, आसमान से तोड़कर बात कहती है जाऊं। वह सब समझती भी हूँ, यह तो बहू जी खोलकर मुझसे कहती है, इसलिए जान सकी। सौदा के पास बहू जी खोलती है। हाय, नव कुमार के नसीब में यह दिन कब आएगा कि बहू उसके सामने अपना मन खोलेगी। सौदामिनी बोल उठी, मैं साफ कह दूं, तेरे घर में उसका ब्याह होना ठीक नहीं हुआ है। तो बिगड़े चाहे जो करे, यह घर उसके योग्य नहीं। मामी को सिर्फ पैसा ही नजर आता है और तेरी बहू को छोटी नजर की आदत नहीं। उस दिन जो बहू ने सुना कि मामी रुपया उधार लगाकर सूद कमाती है, तो वह मानो गुस्सा ही हो गई। नव कुमार ने खींचकर कहा, मगर यह सब उनसे कहने की ज़रूरत ही क्या थी? अरे बाबा, कान पकड़कर मैं तेरी बहू से कहने नहीं गई। घोष ग्रहणी उसी के सामने एक जोड़ा बाजू बंधक रखने आई थी और दर दस्तूर करने लगी। वह एक पैसा कहती, मामी डेढ़ पैसे पे रही, धेले के लिए बक बक। आखिर आखिर तक क्या हुआ? सुनने की नौबत ही नहीं आई। घर में से एक भयानक चीख सी उड़ती हुई आई, सर्वनाश! सौदा की मनाई के बावजूद न कुमार ने सर्वनाश का शब्द के ही व्यवहार किया। हो ना हो कुछ तो हो गया। सौदा तब तक घर के अंदर जा चुकी थी और नवकुमार काट सा मारा अपने घर की ओर ताक रहा था। यह तीखी नकियाई सी आवाज़ किसकी है? यह आवाज़ एलोकेशी की है। तो हुआ क्या? जो भी हुआ हो, सब कुछ तो ढकते हुए नवकुमार के जी में एक हाहाकार भराया। इस बहू के साथ घर करना उसके नसीब में नहीं। माँ या तो इसे मसान घाट भेजकर रहेगी या सदा के लिए नैहर भेज देगी। माँ की चीख क्रमशः आसमान छूने लगी। दल के दल पड़ोस की स्त्रियाँ उसके घर की तरफ़ दौड़ने लगी। नव कुमार खड़ा खड़ा यह दृश्य देखता रहा।
रामकली त्रिवेणी के घाट पर आए थे। कोई रोगी देखने के लिए नहीं, योग था गंगा नहाने के लिए। अकेले ही पूरी नाव किराए पर ठीक करनी थी। भीड़ भरी नाव में चलना उन्हें पसंद नहीं। जरूरत होती है तो अपनी ही नाव ठीक करते हैं। पहले इस तरह से नाव पर एक बारगी अकेले जाना उनके लिए सहज नहीं था, क्योंकि नाव से कहीं त्रिवेणी या कटवा जाने की सुन सत्यवती ना छोड़ बंदा बन बैठती थी। लगी लगी घूमने वाली, निहोरा विनती करने वाली बेटी को टाल नहीं सकते थे, साथ लेना पड़ता। उसे साथ लेते तो नेड़ू और पुन्नू को भी, उन्हें छोड़कर सिर्फ अपनी ही बेटी को लेकर जाएँ, नज़र को खलने वाला ऐसा काम नहीं कर सकते थे। वे भी जाते। पानी में उन सबों को रामकली होशियार करते और नहान के बाद देवी देवता के दर्शन कराकर लौटते। घाट और बाट, नाव और मंदिर का प्रांगण नन्ही सी एक वाक्य वागिश लड़की की बोली से गूंज जाता। आज सिर्फ डांट देने की ही आवाज आ रही थी। छप छप गंगा की खुली छाती की ओर ताककर रामकली ने एक सांस ली। आसमान में उड़ने वाली चिड़िया पिंजरे में कैद होकर जाने कैसी है। पुन्नू की भी शादी ठीक हो गई है। पिछले कुछ महीने में दिन नहीं थे ब्याह के, ब्याह इसलिए रुका पड़ा था। लेकिन पुण्यवती और तरह की लड़की है, निहायत सत्य की रेयत थी वह, इसलिए शरारत करती फिरी, वरना वह बिल्कुल घरवार वाली लड़की। पुन्नू और पुन्नू जैसी लड़कियां पिंजरे की मैना होकर ही तो पैदा हुई हैं। लेकिन सत्य, वह तो कोई दूसरी कोई लड़की कहाँ देखी है वैसी रामकली ने आज तक। वह तो क्या और क्यों के सवालों से जानना ही चाहती है। खुली गंगा की ओर निहार कर रामकली के जी में फिर एक बार आया कि जमाने से उन्होंने गंगा नहीं नहाया, लगता है बड़े अरसे से। फिर एक निश्वास निकला। मल्ला बीच में बोल उठा, बिटिया ससुराल में है मालिक? रामकली ने कहा हाँ। दो एक बार छप छप डांट चलाकर मा, माजी ने फिर पूछा, अभी रहेगी? देखे।
उन्होंने प्रसंग कर ऐसा कहकर इति कर दी। पुन्नू का ब्याह है, इसी में जो आशा की किरण दिख रही थी, वरना रहने के सिवाय और क्या, सदा वहीं रहेगी, यह चाहिए भी। मोक्षदा जैसा अपरूप रूप और तेजी के लिए सदा ही बाप के घर रहकर जलती रहे। लड़की के लिए ऐसे भाग्य की कोई प्रार्थना नहीं करता। नहर में रहने वाली लड़की का मतलब ही है अभागिन लड़की। तीज त्योहार या ब्याह जनेऊ के भोज भात में कुटुंब सा आना, और इस आने में माँ का मन भर सकता है या बाप का नहीं, सो उसकी इति हो गई। लेकिन बेटी ही क्यों, बेटे का भी क्या फर्क है? बेटा घर रहता है, उस पर जोर चलता है, इतना ही। लड़के के बड़े हो जाने पर उससे मन भरता है भला। शायद इसलिए इंसान जीवन को सरस भरा हुआ रखने के लिए बार बार शिशु को बुला लाता है और उसके बाद भी रुपए के सूद में आश्रय ढूंढता है। नित्यानंदपुर से त्रिवेणी का घाट दूर नहीं है। माझी ने नाव को बांधा। घाट पर उतरते ही जिनसे पहले रामकली की भेंट हो गई वह था राणा का गोकुलदास। उसने दूर से ही रामकली को उतरते देखा और लपका। कीचड़ में ही अभूमि प्रणाम करके कृतार्थ हुआ गोकुलदास। विनय से पास आकर हंसते हुए कहा, आज अपनी कैसी खुशमिती खुशकिस्मती सरकार। रामकली ने मुस्कुराकर कहा, सवेरे सवेरे भाग्य की इतनी जय जयकार कैसे? गोकुल ने कहा, जय जयकार ना करूं मालिक, मुलाकात हो गई, नहीं तो मुझे नित्यानंदपुर जाना पड़ता। लीजिए चिट्ठी है। चिट्ठी कलकत्ता से आई है? ताज्जुब है। रामकली हैरान हुए। हैरानी मगर जाहिर नहीं की। लिफाफे को उतारे हुए कपड़ों पर रखकर बोले, ठीक है, और सब खबर तो ठीक है ना? जी आपका आशीर्वाद। और थोड़ा उस खुसाकर बोला, चिट्ठी कलकत्ता की है। हाँ देख तो रहा हूँ। कंधे पर गमछा रखकर रामकली पानी में उतरे। उनके लंबे सोने से शरीर पर उगते हुए सूरज की कच्ची धूप दलमला उठी। गोकुल हा किए ताकता रहा। ताकते हुए सोचा, इस स्वर्ग का देवता ही जैसे, कैसा दिव्य शरीर। चिट्ठी की बात जी जी से निकालकर नहाया धोया। चिट्ठी को चादर की कोर में बांधकर रामकली मंदिर की ओर बढ़े। लाचार गोकुल फिर से प्रणाम करके विदा हुआ। कलकत्ता से किसकी चिट्ठी आई है, उसका यह कौतूहल नहीं मिटा। नाव पर बैठने के बाद ही रामकली ने खत को खोला, पढ़कर स्तब्ध हो गए। सुबह को रोशनी अपनी सारी चमक होकर जैसे सांझ सी मलिन हो गई। अभी अभी गंगा नहाकर निर्मल हुए रामकली जैसे किसी अपवित्र वस्तु के संपर्क में आ गए। चिट्ठी किसी जाने हुए आदमी ने ना लिखी थी, किसी अनजान आदमी ने लिखी थी। नीचे किसी का हस्ताक्षर भी ना था। उस बेनामी खत से संबोधन का ही बड़ा आडंबर था, लेकिन उतना तो नहीं। चिट्ठी ने में जो था कितना भयंकर था। बार बार पढ़ा, फिर उसे खोला उन्होंने। हरफ सुंदर, पंक्तियां सजी सजाई दुरुस्त, इसमें शक नहीं चिट्ठी किसी पढ़े लिखे आदमी ने लिखी है। श्री श्री बाग देवी शरण से शुरुआत। मान्यवर, सादर निवेदन करूं कि आपकी कन्या बड़ी विपदा में पड़ी है। अपनी ससुराल में वे बहुत ही सताई जा रही है। बड़े अपमान और लांछन का जीवन बिता रही है। कहते जी सिहरता है, बदन कांपता है, फिर भी आपकी जानकारी के लिए लिख रहा हूँ। अपनी सास से वे पिटती भी है। उस पाषाणपुरी में ऐसा कोई नहीं है जो उस बेचारी को बचाए। आपके जमाता अपनी धर्म पत्नी के ऐसे सताए जाने के कारण रोते रहते हैं। बड़ों को कुछ कहने का बस भी क्या है। ऐसी स्थिति में आप अगर तुरंत उन्हें लिवा ले जाएं तभी मंगल जालिए, नहीं तो क्या से क्या हो सकता है। यह सोचकर दिमाग चकरा जाता है। एक इंसान के फर्ज के नाते ही आपको यह सूचित कर रहा हूँ। धृष्टता के लिए क्षमा चाहता हूँ। ना हस्ताक्षर तो नहीं है। चिट्ठी को धीरे से मुड़कर मिर्जई की जेब में रख दिया। धूप से चमकती धरती की ओर देखते रहे। दुनिया में इतनी रोशनी है, फिर भी दुनिया के लोग इतने अंधेरे में क्यों हैं? कौन लिखने वाला है चिट्ठी को? सत्य की ससुराल का कोई दुश्मन झूठ मूठ का दोष दिखाते हुए उनका बुरा करना चाहता है, मगर चिट्ठी चिट्ठी पर तो कलकत्ता की मुहर है। कलकत्ता से ये चिट्ठी कैसे आई? सोचते सोचते आखिर रामकली एक निष्कर्ष पर पहुंचे। लिखने वाला अवश्य कलकत्ता आता जाता होगा और अपने को छिपाने के लिए वहां रहते हुए भी उसने ये चिट्ठी भेजी। फिर भी एक समस्या रही जाती है। पत्र में लिखा यह विभत्स समाचार सत्य है अथवा दुश्मन का झूठा प्रचार? रामकली खुद जाकर इसकी पड़ताल करे या किसी को भेजे। कोई दूसरा आदमी जाकर क्या भीतरी तथ्य का पता कर सकेगा? हाँ, किसी स्त्री को भेजा जाए तो हो सकता है। रामकली के परिवार में जो स्त्रियां बारह महीने काम करके गुजारा चलाती हैं, जैसे चूड़ा कूटने वाली, मूड़ी भुनने वाली, इन्हीं में से किसी को किसी के साथ राह खर्च देकर भेज देने से खबर ला सकती है। गांवों में आमतौर पे यही लोग सब काम करती हैं, लेकिन माँ मन मन इससे भी विमुख हो गया। इनके द्वारा खबर मंगाने का मतलब है सात गांवों में शोर होना। ईश्वर जाने क्या खबर लाएंगी और उसी से सारे गांव में चर्चा होगी। अलग सत्य अगर खुद लिखती, चिट्ठी लिखने जैसी विद्या सत्य ने हासिल की है, लेकिन उससे लाभ? नेहर को अपना हाल लिखे ऐसी हिम्मत, ऐसी मजाल तो ना होगी। फिर लड़कियों के लिखने पढ़ने का क्या फायदा? स्थित प्रज्ञ रामकली कविराज का कलेजा कैसा तो उचाट हो उठा। आंखों के सामने सत्य का वह ओझ भरा मुखड़ा नाच उठा और वही सत्य चुपचाप पिट रही है। यकीन करना असंभव है ना, यह चिट्ठी झूठ है, दुश्मनों की करतूत है। नहीं तो सत्य को सताने की वजह भी क्या हो सकती है? मनुष्य खामा का ही ऐसा बुखार हो सकता है कहीं। और सिर्फ सास ही तो नहीं, उसके ससुर भी हैं। हजार हो भले आदमी हैं, उनकी जान में ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। यदि घर के लोग ही ना जा पाए तो बस्ती टोले के लोग कैसे जानेंगे? उन्होंने फिर सोचा, एक तो पता हुआ है वह विदाई के वक्त उन्होंने काफी सामान दिया है जिससे सास खुश हो, फिर भी सत्य को सताएगी, ऐसा भी होता है।
कहने में बुराई है, सोचने में बाधा नहीं। ब्याह ठीक करते समय बहुतेरे लड़कों में रामकली ने इसी लड़के को पसंद किया, सिर्फ इसलिए कि परिवार में आदमी कम है। उन्होंने छुपन छुटपन से ही गौर किया है, उनकी लड़की जिद्दी है, तर्रार है, नहीं झुकने वाली है। बड़े परिवार में सबका मन रखकर चलना शायद उसके लिए संभव ना हो, इसलिए यही ठीक समझा था। आखिर सत्य भी तो बाप की इकलौती ही है। घर जमाई की इच्छा उन्हें बिल्कुल नहीं थी, सिर्फ इतना ही सोचा था कि लड़का बिल्कुल वैसा ना हो, थोड़ा बहुत लिखा पढ़ा हो। उनकी यह साध मिटी थी, मिट भी रही थी। जमाई को छात्रवृत्ति मिली थी, संस्कृत पढ़ रहा था और लोगों से यह भी सुना क्या तो वह अंग्रेजी सीख रहा है। उन्हें खुशी हुई, खुद कभी नहीं गए मगर लोगों से हालचाल लेते रहते हैं। इतना जानकर वे निश्चित हैं कि सोहबत बुरों की नहीं है, बुरी लतों से वास्ता भी नहीं। सब कुछ तो ठीक ही है, फिर अचानक बिन बादलों की वह बिजली। उन्होंने फिर सोचा यह करतूत दुश्मनों की तो नहीं है, लेकिन मन में जो बेचैनी उन्हें हुई उन्हें बिल्कुल दबाकर निश्चित नहीं हो पा रहे थे। आखिर तय किया एक बार स्वयं ही जाएंगे, इज्जत को बट्टा लगेगा। ससुराल में बहू के लिए रात ही तो मरुभूमि में ओएसिस है। मौत की पूरी जीवन में इतना बड़ा दुर्जय मान क्यों ना हो, उस मान को घटाए बिना उपाय नहीं। सबके साथ यही है। रात में भुवनेश्वरी की रुलाई भी रोके ना रुक पाई। रामकली ने दूसरी चौकी से ही भाप लिया। जरा देर नींद में बहाने चुपचाप पड़ा पड़े रहे, लेकिन अंत में चुप सक, रहना जब संभव नहीं हुआ, धीरे से बोले, नहा की क्यों रो रही हो? रुलाई का आवेग और प्रबल हो गया। रामकली ने कहा, बचपना ना करो, आओ इधर आओ, रो क्यों रही हो कहो। आंखें पहुंचती हुई भुवनेश्वरी उठ आई, आकर पति के बिस्तर के एक किनारे बैठकर आंचल से आंखें पोंछने लगी। रामकली शुद्ध स्वर में बोले, तुम भी अगर औरों की तरह ही हो जाओ फिर तो लाचारी है। मुझसे अपराध इतना ही बन पड़ा कि मैंने कहा पुन्नू के बियाह के सिलसिले में सत्य को कुछ दिन पहले ही लिवा लाऊंगा, मैं खुद जाऊंगा तो वे लोग ना नहीं कर सकेंगे, लेकिन इस आसान सी बात को ना समझकर सब लोग मिलकर ऐसा कर रही हो ऐसे जैसे कोई अमंगल घट गया, ताज्जुब है। वैसी कोई बात नहीं, भुवनेश्वरी ने किसी तरह से कहा, बच्ची के लिए जी उमड़ाया इसलिए। रामकली ने स्नेह गंभीर स्वर में कहा, ठीक ही हो रहा है, होना स्वाभाविक है, इकलौती बेटी है तुम्हारी, लेकिन रोने धोने से तो कुछ होता हवाना नहीं। माँ का जी उमड़ता है, बाप को कुछ नहीं होता। भुवनेश्वरी के लिए इसका जवाब देना संभव नहीं था। जरा देर में रामकली बोले, जाओ भगवान का नाम लेकर सो जाओ, कोशिश कर देखता हूँ यदि उसे ला सकूं। भुवनेश्वरी फिर रुलाई से टूट पड़ी। मेरा मन कह रहा है वे लोग नहीं भेजेंगे। रामकली और कुछ नहीं बोले, दुर्गा दुर्गा बोलकर करवट बदलकर सो गए। भुवनेश्वरी देर तक रोती रही, फिर सो गई। दूसरे दिन रामकली ने बेटी के यहाँ जाने की तैयारी करी।
अंग्रेजी पढ़ना फिलहाल बंद है क्योंकि भवतोष मास्टर गांव में नहीं है। छात्रों के लिए सेकंड बुक लाने के लिए कलकत्ता गए हैं। नव कुमार को इसलिए काफ़ी वक्त है इस समय, लेकिन उस वक्त की को फूलों से सजाए ऐसा भाग्य नहीं। दो घड़ी घर में आराम खाए पहने रहे इसका भी नहीं उपाय है। जहाँ तक जागता रहता है कलेजा ही कांपता रहता है, और सोता है तब कब तक सोता भी रहे, और सोता भी कब तक रहे। भैंस विनंदित वह नींद भी नहीं रही। बिस्तर पर लेटे लेटे नींद नहीं आती। उठता है, बैठता है, पायचेरी करता है, पानी पीता है, फिर लेटता है। ऐसे ही वक्त बीत जाता है। और दिन में निकम्मे का काम पोखरे में मछली मारना। उसका दोस्त निताई और वह दोनों जने दिन भर यही काम करते हैं और आज भी कर रहे थे। बंसी के फुदकने पर ध्यान। हठात वहां से नजर उठते ही पहले निताई की ही नजर पड़ी। बोला, ऐसी बाहर वाली पालकी पर कौन आ रहा है बता तो। नव कुमार ने देखा, हाँ सच तो बड़ी अच्छी पालकी है, लेकिन लगता है आ नहीं रही है, गांव पार कर रहा है। बोले, लेकिन दोनों उधर से नजर नहीं हटा सके और कांपते दिल डरे हुए पुलक से देखा पालकी उधर ही आ रही है। नव कुमार ने कहा, बंशी छोड़कर भाग चले चल। क्यों भाग चले? निताई बोला, मेरा मन कह रहा है पालकी नित्यानंदपुर की है। ऐं, जानता है, अंदाज है, लड़की की विदाई के लिए भेजी होगी। निताई मैं चलता हूँ। निताई ने उसकी धोती की कोर थाम ली। कहा, भागेगा मतलब अंत तक देख नहीं लेगा। दोनों दोस्तों में और थोड़ा सा तर्क हुआ और सच पूछिए तो नव कुमार भागने की जितनी चाहे सोचे हिल भी नहीं सका। छिपकली की शिकारी नजर के सम्मोहन से खींचे कीड़े जैसा निर्जीव सा बैठा रहा। पालकी उधर ही आई। अंदर बैठे व्यक्ति के इशारे से वहीं रुकी और सवार ने बैठे बैठे ही हाथ के इशारे से उन्हें बुलाया। घाट से उठकर धोती की कोर को बदन पर डालते हुए दोनों जने आए। तुम लोग इसी गांव के हो? भारी भरकम गले की आवाज से दोनों का गला कांप उठा। नव कुमार अपने ससुर को नहीं पहचानता। ब्याह के समय तो नजर उठाकर भी नहीं देखा। दो दो बार वहां से बुलाहट आई, तबीयत खराब होने के बहाने नहीं गया। फिर भी उसका मन कह रहा था वही है, वही है। हाँ वही थे। गर्दन हिलाकर उनके उत्तर देने के बाद उन्होंने पूछा, यहाँ के नाती हो या लड़के? निताई, जी मैं यहाँ का नाती हूँ। श्री कृष्ण दत्त मेरे मामा हैं। मेरा नाम है निताई चंद्र घोष और यह है नव कुमार बनर्जी मेरा मित्र। नव कुमार बनर्जी? रामकली की आंखों में बिजली की आभा सी दौड़ाई। निश्चित हुए, अनुमान ठीक निकला। फिर एक बारगी उन्होंने उसे एड़ी चोटी देख लिया। नारी सुलभ उसके लाल दूधिया रंग को देखा, आलता लगे से होंठ देखे और धूप से झुलसे टुक टुक लाल मुखड़े को देखा। उसके बाद पालकी से उतर पड़े। गंभीर गले से कहा, मैं हूँ रामकली चटर्जी। बैठ पड़ने का मौका मिलने से ही मानो उन दोनों की जान में जान आए। झट बैठकर उन दोनों ने रामकली के चरण छुए। हो गया हो गया कहते हुए दोनों के ही माथे पर हाथ का जरा सा स्पर्श देकर रामकली ने एक बार निताई की ओर देखा और तब नवकुमार से कहा, यह जब आपके मित्र हैं तो इनके सामने बोलने में हर्ज नहीं है। मैं पूछता हूँ, इसी तरह मछली मारकर ही दिन बिताते हैं? नव कुमार की ठोड़ी छाती से सट गई, लेकिन कायस्थ कुल का निताई उससे ज़्यादा चुस्त चालाक है, निर्भीक भी। उसने झटपट जवाब दिया, जी नहीं, और दिन दोपहर को हम लोग मास्टर के यहाँ पढ़ने जाते हैं। आज वे क्या पढ़ने जाते हैं? नव कुमार ने पीछे से मित्र की चिकौटी काटी ताकि अंग्रेजी पढ़ने की बात न कह दे। क्या पता मल्लेज भाषा की पढ़ाई के लिए यह खौफनाक आदमी कहीं बिगड़ ना उठे। लेकिन निताई ने मनाही नहीं मानी, बल्कि विनय ढके गर्व से ही कहा, जी अंग्रेजी। अंग्रेजी बहुत खूब, कहाँ तक पढ़ी? जी फर्स्ट बुक सेकंड बुक खत्म कर चुके हैं अब। सुनकर खुशी हुई, लेकिन आज पढ़ने क्यों नहीं गए? पूछा नवकुमार से गया, लेकिन जवाब दिया निताई ने, मास्टर साहब किताब लेने कलकत्ता गया। कलकत्ता? ओ खैर, आपसे एक बात पूछनी है, मैं जानना चाहता हूँ, गांव में आपके घर के कोई दुश्मन है? दुश्मन? नव कुमार हक्का बक्का सा ताकने लगा। दुश्मन? एलुकेशन के मुताबिक तो सारा गांव ही उनका शत्रु है। हाँ शत्रु यानी जो आपका बुरा चाहता है, झूठा अपवाद फैलाकर आप लोगों को नुकसान पहुंचाना चाहता है, ऐसा कोई है क्या? नव कुमार ने ना करते हुए सिर हिलाया, किंतु तब तक निताई जवाब दे बैठा, जी गांव में तो सभी सबके दुश्मन हैं, ऊपर से ही हंसी, फिर नींबू की तो माँ के मिजाज से तो रहने दो। रामकली ने धीमे डांट बताई और मेघभद्र स्वर में कहा, गांव के सबकी लिखावट पहचानते हो? कह सकते हो यह हरफ किसका लिखा है? मिर्जाई की जेब से चिट्ठी निकालकर उन्होंने थोड़ा सा फैलाया, लेकिन फैलाने की जरूरत भी क्या है, इन्हें तो मालूम है कि यह लिखावट किसकी है, भवतोष मास्टर की, और लिखने की प्रेरणा खुद निताई है। उसने मास्टर से नवकुमार की पत्नी की दुख गाथा कही थी विस्तार से, और भवतोष मास्टर ने कहा था, ठहरो ठहरो, मैं इसका प्रतिकार करता हूँ। साहबों के मुल्क में कभी कोई स्त्री जाति का सताया जाना बर्दाश्त नहीं करता। क्यों पहचान पा रहे हो? दोनों ने जोरों से गर्दन हिलाई। अवश्य ना करते हुए आ करके कौन सिंह के मुंह में अपने को डाले। ठीक है, मैं आपके घर ही जाता हूँ, आपके पिताजी घर पर हैं? जी। इस अस्फुट स्वर ने रामकली को निश्चित कर दिया, उनका जमाता गुंगा नहीं है। पालकी के कहारों को रामकली ने कुछ निर्देश दिया और उनसे बोले, चलिए आपके साथ इतनी दूर पैदल ही चलो जी, मैं दौड़कर घर पर खबर करता हूँ। कहकर मित्र निताई विश्वासघातक की तरह उसे अगाध पानी में छोड़कर दौड़ पड़ा। कई कदम चलकर एकाएक अपने स्वभाव से परे रामकली बोल उठे, मेरी लड़की क्या आपके घर में कुछ उत्पात कर रही है? जी। नवकुमार तुतलाने सा लगा, वही पूछ रहा हूँ, बच्ची है, अबोध होना असंभव नहीं। जी नहीं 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 तो।
नव कुमार के पसीना छूट गया। धोती का जो छोर उसने बदन पर डाल रखा था, उसी से वह आंसू पहुंचने लगा। रामकली ने धीमे से कहा, घबराने की कोई बात नहीं, मैंने तो कौतूहल से महज पूछा था। खैर, मैं जिस काम से आया हूँ वह बताऊं। आप मेरे जमाता हैं, घर में एक शुभ कार्य होने वाला है, इसलिए मैं बिटिया को लिवा जाना चाहता हूँ। ब्याह के समय अवश्य यथारीति न्योता आएगा, तब आपके पिताजी और आप आइएगा। घर की स्त्रियां आपसे वहाँ कई दिनों के लिए रहने का अनुरोध करेंगी। यह मैं आपको माता पिता से कह जाऊंगा। आप रहने के लिए तैयार होकर आइएगा। नव कुमार इन बातों का क्या उत्तर दे? डर और खुशी, आशा और उत्कंठा से उसके तो संवाद ही बंद हो गया। घर के दरवाजे पर पहुंचते ही नवकुमार ने कहा, जी मैं जाता हूँ। अरे जाने क्यों लगे? नहीं नहीं, मैं जाता हूँ। निताई रहा। और उसने इधर उधर देखकर ससुर के पैर पास की माटी को छूकर प्रणाम किया और भाग गया। रामकली ने उस ओर देखकर एक निश्वास फेंका। लिख पढ़ रहा है मगर आदमी बन रहा है क्या? एन इसी वक्त निताई नवकुमार के घर से निकला और नीलांबर बाबू ने दरवाजे के पास खड़े होकर मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा समधी जी कहिए, कैसे आना हुआ?
बेला झुकने से पहले ही रामकली को पालकी अकेले उन्हीं को लेकर लौट पड़ी। जाने किस शोभ से मन उनका हाहाकार कर रहा था। लगता है कहीं जैसे बहुत बड़ी हार हो गई है उनकी। क्या भद्रता बोध विहीन नीलांबर बनर्जी से हार गए हैं? बेटी की विदाई नहीं करा सके, इस शोभ से मन चंचल था। बात तो दरअसल यह नहीं थी। नीलांबर बाबू ने भद्रता की हद दिखाई। बिटिया की विदाई का प्रस्ताव रखते ही नीलांबर बाबू बोले, बेशक यह तो बहुत अच्छी बात है, अपनी बेटी को आप लिवा ले जाएंगे, चाहे जितने दिन रखे, इसमें मुझे ऐतराज हो सकता है। अरे कौन जरा पता तो ले आ। रामकली ने कहा, तिथि मैं दिखा कर आया हूँ, कल सर्वशुद्धा त्रयोदशी है, दिन भी अच्छा है, कल ही ले जाऊंगा, आज रात रुकना ही पड़ेगा, इसलिए बस्ती में किसी ब्राह्मण के यहाँ सोने का इंतजाम करा दीजिए, लेकिन दया करके खाने पीने का कोई प्रबंध न कीजिएगा, कहारों के खाने पीने का सामान उनके पास है। नीलांबर ने गाल पर हाथ रखकर स्त्रियों जैसे ढंग से कहा, यह यह आप क्या क्या करें समधी जी, इतना बड़ा घर, यह दलान और आप कहीं और। रामकली ने गंभीर हंसी हंसते हुए उन्हें बीच में ही रोक दिया। जी आप क्या बंगालियों के लोकाचार को भूल रहे हैं? बेटी दामाद के घर रहना लोकाचार संभव है? नीलांबर हंसी के साथ है है करते हुए बोले, जी हाँ जी हाँ, सो तो ठीक है, लेकिन नाती होने के बाद तो यह बात नहीं चलेगी। हाँ हाँ, नाती होने के बाद। खैर दूर भविष्य की चर्चा में समय बर्बाद करने की क्या जरूरत है, अभी तो बिटिया से जरा भेंट करने का इंतजाम कर दीजिए। बेशक इसमें इंतजाम क्या करना, अरे ओ सौदा, बहू को जरा बीच वाले कमरे में तो ले आ, समधी जी भेंट करेंगे। तो नीलांबर के व्यवहार में खोट कहाँ है?
इससे और अच्छा व्यवहार क्या हो सकता है? कितने घरों में तो बहू के बाप भाई के आने पर भारी भार खिला पिलाकर उन्हें रुखसत कर दिया जाता है, बेटी से भेंट भी नहीं करने देते, और कहीं अगर बहुत करने कराने से मिलने भी दिया जाता है तो कोई पहरेदार बैठा रहता है। उसे देखते ही यह तो मांगी मुराद मिलना हुआ। रामकली को तो कृतार्थ हो जाना चाहिए, लेकिन आदमी का मन भी अजीब है। रामकली को लगा यह सौदा को पुकार कर जो हुक्म दिया गया वह जैसे बेगार टालने जैसी बात हो, जैसे कोई यह कह रहा है, अरे कौन है रे, एक मुट्ठी भीख तो दे जा, भिखमंगा बड़ा चिल्ला रहा है। रामकली को ग्लानि सी हुई, सारा परिवेश अशुचि सा लगा, लेकिन चारा क्या था। जमाता का दोस्त वह छोकरा तो दरवाजा थामे नजर आ रहा था, वह कहाँ गया? उन्होंने इधर उधर नजर दौड़ाई, पता न चला यह सौदा कौन है। समधी जी के तो कोई लड़की नहीं है। चिंता की उस भीड़ में अचानक बीच वाले कमरे की सांकल बज उठी। कमर का कपड़ा खोसते हुए नीलांबर उठे। अंदर जाकर क्या कहा क्या किया भगवान जाने, बाहर आकर बोले, आइए समधी जी आइए। रामकली अंदर गए। देखा अंधेरे से एक कमरे में एक चौकी के किनारे एक लंबे घूंघट में एक बालिका मूर्ति खड़ी है। पहनावे की साड़ी चटकदार, शायद पिता के सामने जाने के लिए उसे थोड़ा बहुत सजाया गुजाया गया है। कमरे के बाहर एक कम उम्र की स्त्री खड़ी थी, माथे पर मामूली घूंघट। रामकली के कमरे में जाते ही उसने उनके चरण छुए और धीमे से कहा, वह रही, बातचीत कीजिए, फिर बेटी को ले जाइएगा। कहकर टप से एक दरवाजे होकर ना जाने कहाँ चली गई। लेकिन उसकी उस असफुट बात को पचा पाने के पहले ही एक और धीमा लेकिन तीखा गला उनके कानों पहुंचा। बहू को अकेला छोड़ाई? वाह, मैं क्या स्वांग के पुतले की तरह खड़ी रहती, शर्म नहीं लगती? यह जवाब भी उनके कानों पहुंचा। उसके बाद फिर वही तीखा गला, अरे हायरी लाजवंती, अब अकेले में वह बाप को एक की एक सौ सौ लगाएगी। इसका जवाब नहीं सुनाई पड़ा, लेकिन मन तो खिंचा ही हुआ था। कैसा तो विकल होकर विस्वाद हो गया। बेटी से मिलने की खुशी का श्री गणेश ही गोबर हो गया। इसी बीच सत्य ने चुपचाप बाप को प्रणाम किया। प्रणाम करके चरणों की धूल को सिर से लगाना भी ना भूली। लेकिन रामकली एकाएक ऐसे विचलित क्यों हो गए? सत्य के इस आचरण से उसका कलेजा क्यों हाहाकार कर उठा? यह स्थित प्रज्ञ व्यक्ति जिस हाहाकार को अभी तक दबा नहीं पा रहे हैं, रामकली ने क्या यह उम्मीद की थी कि उनकी यह सत्यवती हूबहू वैसी ही है? बाप को देखते ही दौड़ी आएगी, टप से प्रणाम करके पुरखिन सी बोल उठेगी, इतने दिनों में बेटी की याद आई है बाबूजी? बाप के प्राण को धन्य है। इतने दिनों में बेटी को एक बार देखने की भी इच्छा नहीं हुई, वह जिंदा है या मर गई? यह तो गनीमत कहिए कि पुन्नू फुआ का ब्याह ठीक हुआ। या कि रामकली ने मनी मन यह सोच रखा था कि सत्य पहले की सत्य नहीं है, बदल गई है एक बार की। इसी से उनको उन्होंने यह आशा की थी कि नजर पड़ते ही बाप की गोद में लिपट जाएगी और चुपचाप रोती रहेगी। उसके अविरल झरते आंसू से उनका तपता कलेजा ठंडा होगा।
लेकिन ऐसी इच्छा तो रामकली की नहीं होनी चाहिए। आवेग, प्रवणता तो उनकी रुचि के बिल्कुल विरुद्ध है। ऐसे मौके पर रोने धोने से उनकी त्योरी सिकुड़ आती है। खुद उनकी लड़की ही अगर ऐसे सस्ते ढंग से आवेग दिखाती तो वे असंतुष्ट नहीं होते क्या? अनेक विचित्र उपादानों से बना मानव मन कब क्या चाहता है, कहना बड़ा कठिन है। क्या चाहता है वह यह खुद नहीं समझ सका। कभी कभी गहरी पीड़ा से केवल इतना ही कह उठता है, यह क्या हुआ, ऐसा तो नहीं चाहा मैंने। इसलिए सदा के अडिग रामकली ने आज अचानक अपनी बेटी की शांत सभ्य वधु मूर्ति देखकर चंचल होकर पूछा, सोचे यह क्या हुआ? बात नहीं हुई, केवल इतना ही मुझसे निकला, अच्छी हो ना? सत्य ने वैसे ही सिर झुकाकर कहा, हाँ। घर में तो सब कोई कुशल से है ना? दादी, फुआ दादी से लेकर बागदी नौकरानी तक एक एक का नाम लेकर उसने नहीं पूछा कौन कैसी है, सिर्फ इतना ही कहा, घर में सब कोई कुशल से है ना? अजीब अजीब है, ससुराल आने पर लड़कियां क्या इसी तरह से अपने आजन्म के आश्रय को अपने माटी के घरंदे की ही तरह तोड़ डालती हैं, मन से बिल्कुल धो पोंछ देती हैं। इसलिए शकुंतला को फिर कभी कण्व मुनि के आश्रम में नहीं देखा गया, नहीं देखा गया सीता को जनक जी के यहाँ। महाकवियों की लेखनी ने भी इस अमोघ नियम को सजय सहज सत्य ही मान लिया था, इसलिए उनकी लेखनी निष्ठुर उदासीनता के साथ आगे ही बढ़ती गई, पीछे पलट कर नहीं देखा। तो नारी और नदी एक ही धातु की बनी है, लेकिन गिरिराज दुहिता उमा ना, उमा तो इतिहास की नहीं, पुराण की नहीं, महाकवियों की अमर लेखनी की अपूर्व सृष्टि नहीं, वह तो आम लोगों के मन की माधुरी से बनी एक अमोघ छवि है। मनुष्य की आशा और कल्पना, प्रत्याशा और आकांक्षा से बनी प्रेम मूर्ति की। रामकली के मन में भावों की लहरें लहराई, जैसा कि आमतौर से उनमें नहीं होता। सोचा, सत्य के बारे में इतने दिनों तक उनके जो मूल्यबोध था, सत्य उसके लायक नहीं है। सत्य वैसी ही साधारण लड़की है जो सहज ही बदल जाती है। सोचा तो क्या पिटने की बात सही है और सत्य एक निरी डरपोक लड़की मात्र है? ऐसी लड़की जो पिटती है, डर के मारे काटा हुई रहती है, अपने को जाहिर करने की हिम्मत नहीं कर पाती। फिर भी अपने को जब्त करके रामकली ने कहा, हाँ सभी कुशल है। पुण्य के ब्याह का दिन सोलह वैशाख ठीक हुआ है, इसलिए तुम्हें लिवा जाने के लिए आया हूँ। हाँ, इस बात का उच्चारण करते ही मानो कलेजे में उन्होंने हथौड़े की चोट महसूस की। सत्य खुशी के मारे उछल नहीं पड़ी, उसके बदले में बोली, शादी का दिन वैशाख महीने में है, अभी तो फागुन ही खत्म हो रहा है, इतना पहले विदा करने से की बात कहने से ये लोग ये लोग कुछ सोच सकते हैं बाबूजी। रामकली ने गहरी सांस छिपाकर कहा, इन लोगों ने तो ना नहीं कहा, नहीं कहा है, यह इनकी भल मानसता है, लेकिन हमें भी तो सोचना चाहिए इन्हें असुविधा में डालकर। यानी अभी जाने की राय नहीं है तुम्हारी?
रामकली और एक सांस छिपानी पड़ी। अब सत्य ने सिर उठाकर देखा, सीधे भाप की तरफ़ ताक कर। खूबसूरत साड़ी का घूंघट खिसक कर पीठ पर गिर गया, जिससे सत्य का ढीठ घुंघराले बालों से घिरा सारा मुखड़ा ही साफ़ दिखने लगा। सत्य ने नज़र झुकाई, खिसके हुए घूंघट को संभालते हुए बोली, स्थिति के हिसाब से राय नहीं है, सास जी की सेहत ठीक नहीं है, अकेली ननद के माथे सारी गृहस्थी। रामकली जरा आश्चर्य आश्चर्य से बोले, ननद नवकुमार के बहन भी है? सहोदर नहीं, लेकिन सहोदर से भी बढ़कर है बाबूजी, फुफेरी बहन, वही जो आपको यहाँ पहुँचा गई। ओ। ननद के प्रसंग को वहीं खत्म करते हुए उन्होंने कहा, जाने का जब उपाय नहीं है तो क्या किया जाए, लिहाजा रात को अब यहाँ ठहरने की जरूरत नहीं, इसी वक्त चल दूंगा। जाने से पहले तुम्हें एक बात पूछूं, तुमने तो थोड़ा बहुत लिखना पढ़ना सीखा था, मैं समझता हूँ, खत वत पढ़ भी लेती रहूंगी, इस चिट्ठी को पढ़कर समझ सकोगी? रामकली ने मिर्जाई की जेब से चिट्ठी निकाली। चिट्ठी को हाथ में लेकर सत्य ने कुछ एक पंक्तियां पढ़ी। भगवान जाने घूंघट की आड़ में उसका चेहरा कैसा हो उठा। आवाज लेकिन ठीक ही रही। शांत गले से बोली, आप ज्ञानवान हैं, फिर भी नहीं समझ सके कि यह किसी शत्रु का काम है। ऐसा कौन शत्रु है तुम लोगों का? सो कौन जानता है, बहुत से शत्रु तो ऊपर से भले ही बने रहते हैं। चिट्ठी को पूरा पढ़े बगैर ही उसने लौटा दिया। रामकली ने उसे फिर जेब में डाला। दीर्घ निश्वास को छिपाए बिना ही बोले, तो तुम्हें यहाँ कोई कष्ट नहीं है? तुम्हारे लिए मुझे चिंतित होने की कोई वजह नहीं। ईश्वर ने कल्याण किया, यही बताकर तुम्हारी माँ को दिलासा दे पाऊंगा। माँ को? सत्य जरा चौंकी। माँ को इस चिट्ठी के बारे में कैसे मालूम हुआ? नहीं, उन्हें यह सब माँ नहीं मालूम, लेकिन बेटी के बेटी बेटी करके व्याकुल हो गई है। खैर, इसी बात का संतोष है कि तुम्हारे प्रति कोई दुर्व्यवहार नहीं होता और मैं यकीन करूंगा कि तुम ठीक ही कह रही हो। सत्य ने एक बार फिर उसी तरह से उठाकर ताका। अब की जैसे भयंकर मान की एक छाया उसकी आंखों से फूट पड़ी। धीमे लेकिन दृढ़ स्वर में बोली, कांसे पीतल के बर्तन भी एक जगह रहते हैं तो समय समय पर टकराते हैं बाबूजी। हम सब तो जीते जागते आदमी हैं, कभी झगड़ते ही नहीं, झगड़ेंगे नहीं, यह भला बलपूर्वक कहा जा सकता है। लेकिन हाँ, अपनी बेटी पर इतना भरोसा रखिए कि वह कोई अन्याय करेगी भी नहीं और सहेगी भी नहीं। रामकली चले गए। सत्य ने फिर उन्हें प्रणाम किया। लेकिन यही तो इति नहीं थी। बिटिया को लिवाए बिना भी चल दिए समधी जी। रामकली के इस सब सवाल का जवाब देना पड़ा था और चूंकि बनाकर झूठ नहीं बोल पाए, इसलिए व्यंग भी सुनना पड़ा। अपने उसी स्त्री जैसे ढंग से गाल पर हाथ रखकर सत्य ने सस, सत्य के ससुर ने कहा, आप यह क्या करें समधी जी, बेटी बाप के यहाँ नहीं जाना चाहती, यह तो बड़े आश्चर्य की बात सुनाई आपने। रामकली के जी में आया कुत्ते का काटना घुटने के नीचे, लेकिन सत्य के ससुर के लिए यह मुहावरा सहज ही उसके मन में आ गया। यह भी तो कम गलाने की बात नहीं, उनके व्यवहार में सौजन्य और विनय की कमी नहीं, फिर भी रामकली को वे स्थूल और अमर्जित क्यों लगे? जमाता बेशक बेवकूफ़ सा है, स्वभाव का कैसा है कौन जाने। बस वही तो जरा देर के लिए भेंट हुई थी और फिर जो चंपत हुआ सो हुआ। उसके दोस्त को भले फिर देखा, वह खूब समझ में आया कि उसका दोस्त नवकुमार के माँ बाप के प्रति प्रति श्रद्धाशील नहीं है, श्रद्धा के योग्य भी नहीं है वे। तो भी रामकली का जी कचोट उठा। ऐसी ससुराल में भी सत्य खासी हिल मिल गई, ऐसी ही मिल गई कि सास की सेहत के बहाने उसने मैके जाने का लोभ छोड़ दिया। मौका मिला फिर भी मैके जाने के लिए तैयार नहीं हुई। ऐसी कोई लड़की रामकली ने अपने इतने बड़े जीवन में देखी है क्या? फिर भी उसे ठीक से समझना मुश्किल है। शायद हो कि उसे अब कभी भी समझा नहीं जा सकेगा। रामकली की बेटी रामकली से बहुत दूर चली गई है और भी बहुत बहुत दूर चली जाएगी। उस सत्य को अब कहीं ढूंढकर पाया जा सकता है। सदा के निसंग रामकली के मन की एक छोटी सी संगी रामकली के आकाश का टिमटिमाता एक तारा सदा के लिए खो गया कि उन्हों उनकी भावना में बाधा पड़ी। नजर आया पालकी के कहारों से ताल मिलाते हुए एक और आदमी दौड़ रहा है। कब से दौड़ा आ रहा है, आया ही कहाँ, कुछ कहना चाहता है। रामकली ने कहारों से रुकने को कहा और तब देखा यह निताई है, नवकुमार का मित्र। क्या बात है? किसी एक प्रत्याशा से रामकली का चेहरा दमक उठा। क्या सोचा उन्होंने? सत्यवती ने उन्हें लौटा लाने को कहा है। अब रोकर कहे कि आपने बेटी के मुंह की बात ही सुनी बाबूजी, उसका मान को नहीं देखा। एक बार नाना की आप चल दिए। बहुत सी बातें मन में घुमड़ाई, पर संयत स्वर में ही पूछा, क्या खबर है? निहाई निताई हाँफ रहा था, दम लेकर बोला, मेरी ढिटाई माफ करें, मैं यह कहने आया हूँ कि आपने यह क्या किया? बेटी को लिवाने के लिए आए और खाली हाथ लौट रहे हैं। बनर्जी बाबू से हार गए क्या? रामकली का चेहरा सुर्ख हो उठा। किसी तरह से अपने को जब्त करके बोले, ढिटाई को माफ करना कठिन हो रहा है, समझ गया, लेकिन बड़ी उम्मीद से मैं बेतहाशा भाग आ रहा हूँ। बेटी को आप ले नहीं जा रहे, पर पीछे शायद उसे जिंदा ही ना देख पाए। शायद आत्महत्या करके आपकी बेटी टूट सकती है, झुक नहीं सकती। रामकली ने दबे गले से डांट सी बताई, देखने में तो भले लगते हो, स्वभाव इतना ऐसा क्यों है? इतर सा पराए घर की बहू की आलोचना इतराता ही है। खैर, निताई ने अभिमान शुद्ध चेहरे से सिर झुकाकर प्रणाम करते हुए कहा, और क्या कहूँ, लेकिन यह हिमाकत अकेली मेरी नहीं है, आपका दबाद नव कुमार। निताई ने धीरे से कहा, कह रहा था नजर के सामने स्त्री हत्या देखूंगा, प्रतिकार नहीं करूंगा, इसी से मैं। निताई धीरे धीरे चला गया। काट के मारे से इधर उधर ताकते रहे रामकली। आत्मसम्मान छोड़कर उसे फिर से बुलाएं। बुलाने के बाद आदि से अंत तक सब सुनकर फिर जमाई की हैं जाए, फिर फिर उनसे कहें ना मुझसे गलती हो गई, नादान बच्ची के ख्याल में क्या कह गई, यह बात कोई बात नहीं, मैं उसे ले जाऊंगा।
अच्छा फिर यदि सत्य फिर कहे, फिर लौट कैसे आए बाबूजी? मैंने तो कह दिया अभी नहीं जाना हो सकेगा तब। तब क्या करेंगे रामकली? यही कहेंगे कि पगली लड़की पागलपन छोड़, तेरी माँ तुझे देखे बिना रो रो के दिन काट रही है। यह कहेंगे कि तुझे साथ लिए बिना लौटने में मेरा जो हाहाकार कर रहा है, कहेंगे नहीं ऐसा नहीं होता, आत्मसम्मान को कितना सताएंगे। उठा पालकी, कारों से कहा। कार पालकी उठाकर चल पड़े। धीरे धीरे उनके विस्मय की धूसरता फीकी हुई, कार्य कारण का रूप आंखों में उतर आया। नीलांबर बनर्जी से वे नहीं हारे, हार गए अपनी आत्मजा से, बुद्धि से। उसने उन्हें परास्त कर दिया। बाप को समझा दिया कि ससुराल में वह सुखी है, संतुष्ट है। अब जीवन देकर भी अपने बाप की शांति को बरकरार रखेगी वह। और रामकली, रामकली सत्य के उस कौशल से भटक गए, अभिमान से अंधे हो गए, अपना अहंकार लिए लौट जाए। अब वापस नहीं जाया जा सकता। अब वक्त का इंतजार करना होगा। पुन्नू के ब्याह के बिल्कुल करीब वह आएगी, कुटुंब की तरह, बशर्ते तब तक अगर जिंदा रह जाए। आंखें जल उठी जैसे कि मिर्च पड़ गई हो। अपने स्वभाव से बाहर पालकी से मुंह निकालकर उन्होंने कहा, कछुए की तरह क्यों चल रहा है रे, पाँव में जोर नहीं है? चिट्ठी शत्रु की करतूत है, यह बात मेरी गलत नहीं। बहू को एलोकेशी रोज पीटती है, यह कहना उनके प्रति अन्याय करना होगा। पीटा एक ही दिन था, वह बाल बांधने वाले दिन। हाँ, जरा आस मिटाकर ही मारेगी, यह सोचकर आंगन में सूखते हुए चैलों में से एक उठा लाई थी, लेकिन उस चैले की वह पीठ पर तोड़ने का सुख उन्हें नहीं मिला। बहू ने झट झपट कर वह चेला उनके हाथ से छीन लिया और गंभीर होकर बोली, देखिए आप गुरुजन हैं, गुरुजन की तरह रहिए, आपको सिर आंखों पर रखूंगी, और नहीं तो जान लीजिए आपके नसीब में दुख लिखा है। आपने मुझे पहचाना नहीं है, इसी से यही समझ रखा है कि मुझ पर जो चाहे करेंगी, यह ख्याल छोड़ दीजिए। उसकी बात पूरी न होते न होते एलोकेशी दहाड़ मारकर रो पड़ी और मोहल्ले की भीड़ जुटा ली। फिर तो हलचल हो गई, हल्ला मच गया, लेकिन उस रंगमंच पर सत्य नजर नहीं आई। सौदामनी ने ही लोगों को हैरानी हैरानी दूर की। कहा, फागुन की गर्मी में मामी का दिमाग गर्म हो गया, अवश्य यह बात लोगों को अलग ले जाकर कही थी। और फिर मामी से भी हौले हौले कहा, मामी सांप की पूंछ पर पांव मत रखो, यह तुम्हारी बहू ऐसी वैसी नहीं है। सौदामनी को गिन गिन कर गालियां देती हुई एलोकेशी ने कहा, अच्छा गांव भर के लोग देखेंगे कि इस बहू के माथा मुड़वाकर इस गांव से बाहर निकाल देती हूँ कि नहीं। लेकिन एलोकेशी अपनी इस बात को काम का रूप नहीं दे सकी। यह सुनकर बहू ने सौदा को कहने के बहाने साफ सुना दिया,
घर की बहू का सिर मुड़वाकर उसे घर से बाहर निकाल देने में अगर आप सबका सिर ऊंचा हो तो अपनी मामी से वही करने का को कहो सौदा दी, लेकिन सोच लेने की कहना, ऐसा करने से लोग कीचड़ किस पर उछालेंगे। सुनते ही एलोकेशी अब आपे के बाहर हो गई। ठहर ठहर, आज तो तुझे काटकर मैं खुद भी फांसी चढ़ती हूँ। घर की बहू ऐसी होती है और ऐसी जवान। सत्य ने रसोई के बरामदे से मछली काटने वाली हंसियां उठाकर चुपचाप सास की तरफ बढ़ाते हुए कहा, तो लीजिए वही कीजिए, ऐसे में यह देखने नहीं आऊंगी कि किसके मुंह पर कालिक पुती। इसके बाद तो एलोकेशी निढाल निढाल सी हो गई। उनके मुंह से कोई बात ही ना फूटी। कुछ देर तक हंसिया की चकाचक धार की तरफ ताकती रहकर वह वहां से खिसक पड़ी और तब से बकझक बकझक छोड़कर उसने बोलना ही बंद कर दिया। भीतर ही भीतर नीलांबर को उकसाती रही कि बहू के गहना गुड़िया छीनकर बाप के घर भेज दो और भेजने के बाद फिर कभी उसे मंगाना नहीं। लेकिन हीला हवाला खोजने में दिन बीतते जा रहे थे कि अचानक रामकली आ पहुंचे। एलोकेशी को मानो हाथ में चांद मिल गया। उन्होंने तय कर लिया कि इसी बहाने बहू को भेज देंगी सदा के लिए, क्योंकि इस बीच उन्होंने एक लड़की देख रखी थी, सात आठ साल की निर्हेसी। और फिर लड़की के बाप ने यह कहा था कि लड़की को वे सोना चांदी के गहनों को एड़ी चोटी तक लाद देंगे। यही महामंत्र एलोकेशी पति को आठों पहर जपाती रहती, इसलिए एक ही बात पर नीलांबर बहू को विदा करने के लिए भी तैयार हो गए। बहू ही बिदक बैठी। रामकली चले गए। एलोकेशी ने कटाक्ष करते हुए पति से कहा, देख लिया कैसी जांबाज और धोखेबाज है यह लड़की, मैंने कहा नहीं था इसकी हड्डी हड्डी में शरारत है। नीलांबर, हाँ देख तो रहूं, तो फिर बताओ इस बहू को लेकर मुझे घर करना होगा? एक तो उस मोजली सौदी से ही नाक में दम है, इस पर यह बहू, और फिर दोनों में मेल कितना है, इसलिए मैं सूप की हवा लगाकर बहू को विदा करना चाहती हूँ। और एक बात वह भी समझो कि अभी साथ नहीं होने दिया, यह छक्का पंजा बहू पति को जैसी पाएगी एक बारगी मुट्ठी में कर लेगी, फिर हमारा नींबू हमारा थोड़ी ही रहेगा। इससे तो मेरी बकुल फूल के देवर की वह बेटी भोली भाली है। लेकिन समधी से नीलांबर यह नहीं कह सके कि समधी जी आप चाहते हैं तो अपनी बिटिया को ले जाइए, वरना हमें उसे हम सूप की हवा देकर निकाल देंगे। नीलांबर में एक दोष है, उसका कलेजा जितना चौड़ा हो मुंह का जोर कम है। एलोकेशी ने अपने मुंह गाल पर थप्पड़ मारकर कहा, क्या बताऊं, समधी मर्द है, उनसे बोलने का उपाय नहीं, नहीं तो मैं देख लेती वे कैसे काइयाँ हैं और उनकी लाडली बेटी ही कितनी बड़ी बहादुर है। बहू से बोलना बंद कर रखा था एलोकेशी ने। एलोकेशी की यह आन लेकिन रह नहीं सकी। सत्या बैठी पान लगा रही थी, वहीं लपक कर गई और बोली, बाप लेने के लिए आया था, गई नहीं? सत्य ने एक नज़र उठाई, फिर नज़र झुकाकर पान लगाने लगी। ऐ जवाब नहीं दिया? बाप के साथ अपनी फुआ के ब्याह में नहीं गई? सत्य ने धीमे से कहा, ब्याह में तो अभी देर है, लेकिन बाप तो लेने के लिए आया था। देखिए बाबूजी के बारे में ना ऐसी अश्रद्धा से ना बोलिए।
सत्य ने लगी खिल्लियों को पनबट्टे पे रखकर उस पर गीला लत्ता डालकर ताक पर रखा। गुस्से के मारे एलोकेशी की कोई दिशा नहीं सूझी। लाचार बोली, कलमुही सोचा क्या है तूने, बाप के घर नहीं जाएगी, सदा मेरे ही सीने पर बैठी रहेगी। सत्य ने एक अंतर्भेदी दृष्टि से ताक कर कहा, ऐसी आफत को जब वर्ण करके लाई हो तो बोझा तो सदा ही ढोना पड़ेगा ना। नव कुमार को भग्न दूत से खबर मिली। निताई कह गया, तेरे ससुर ने बस मुझे जलाकर भस्म कर देना ही बाकी रखा, लेकिन निताई की बात का उसने कुछ वैसा नहीं किया। सताई जाने वाली पत्नी को बचाने के साधु संकल्प से उसने दुस्साहस का काम किया था, लेकिन रामकली के चले जाने के बाद अपने मन की ओर झांक कर उसे खुद आश्चर्य हुआ। सत्यवती का जाना नहीं हुआ, इससे उसके मन में पुलक की लहर लहरा गई। इस रहस्य का किनारा नहीं खोज सका। लेकिन नव कुमार के लिए और जो कौन सा अनोखा रहस्य था, यह क्या वह पल भर नहीं जानता था। रात ज्यादा नहीं हुई थी, सांझ ही हुई थी अभी। एलोकेशी नियम अनुसार अपने बिस्तर पर जा लेटी और नीलांबर अपने रात के सफर में निकले थे। काट के चिरागदान पर दिया रखकर सौदा रसोई कर रही थी। नव कुमार चुपचाप घर के अंधेरे दालान को पार कर रहे थे कि बगल के कमरे के दरवाजे के पास से एक धीमी किंतु सख्त आवाज आई, जरा रुकिए तो। यह तो आवाज पिता की नहीं थी, माँ की भी नहीं और सौदादी की भी नहीं, लिहाजा घर में और कौन है उसकी स्वप्न लोक की प्रतिमा के सिवा? अंधेरे में कोई किसी को देख नहीं पा रहा था, सिर्फ आवाज ही सुनी जा रही थी। मेरी दुख गाथा सुनाते हुए नित्यानंदपुर की चिट्ठी किसने भेजी थी? कहना ना होगा। नव कुमार बुत बन गया। जवाब क्यों नहीं देते? मैं क्या कहूँ, नव कुमार ने धीमे से कहा। साफ बताओ, मेरे बाबूजी की चिट्ठी किसने लिखी? इस प्रश्न पर मौन रहना नव कुमार के वश के बाहर था। वह बोला, मुझसे बोल रही हो, कोई सुन लेगा, उसकी फिक्र मुझे होगी, तुम बात का जवाब दो। नव कुमार ने गला खुजलाया, पसीना पसीना होकर बोला, मुझे क्या पता कैसी चिट्ठी। देखो झूठ मत बोलो, नरक में भी ठौर नहीं होता, मैं खूब समझती हूँ यह करतूत तुम्हारी है। नव कुमार का पतित्व, प्रभुत्व और पौरुष मानो धिक्कार उठा। वह भी सहसा बिगड़ कर बोला, यदि मैंने ही लिखी है तो क्या कसूर किया, आप ही तो मर रही थी। अंधेरे में से धीमा और तीखा स्वर तुरंत निकला, मैं मर रही थी। यह ढिंडोरा पीट कर कुटुंब के कानों तक पहुंचाने की बात नहीं थी। जो अपनी माँ के गाल पर कालिक पोतते हैं उसकी विद्या बुद्धि की बड़ाई क्या। घर के दुश्मन विभीषण को सारी दुनिया दुर्ची करती है, तारीफ नहीं करती। इस बात को समझकर काम करना। दरवाजे पर खड़ी मूर्ति का आभास अंधेरे में खो गया। गले के स्वर का अनुसरण भी हवा में गायब हो गया, मगर नव कुमार जहां का तहां खड़ा रह गया। पत्नी के भाषण की रोमांचकर और आवेश भरी जो कल्पनाएं नव कुमार का नव कुमार का अनाजुक हृदय आज तक करता आ रहा था, उस पर किसी ने स्याही भरी दवात उलट दी। जीवन में स्त्री से पहली बातचीत हुई और इस तरह।
इलाके में सत्यवती की बेहयाई की बात किसी से ना छिपी रही। बाप लेवाने आया था और सास ससुर ने भी हाँ कर दिया था, पर सत्य नहीं गई। बाप को लौटा दिया। फूस के छप्पर में लगी आग जैसी यह बात इससे उस टोले तक फैल गई। टोले की दूसरी बहुओं ने सोचा, बनर्जी परिवार की बहू की बहुतेरी निंदा सुनी थी, मतलब अब समझ में आया बहू पागल है। आह, बेचारा नवकुमार, समधी की संपत्ति के लालच से बाप ने बेटे के गले में एक पागल बहू को बांध दिया। सत्य के बारे में इस तरह की आलोचना और एक बार हो चुकी थी, और वो थी उसके नेहर में। जब यह बात फैली कि रामकली ने बेटी को भेजना नहीं चाहा था, बेटी ने ही खुद कहा विदा कर दो बाबूजी, उस समय इससे इससे भी कुछ कम छीछी नहीं हुई थी। भुवनेश्वरी रो रो कर मोटी मोटी गालियां देते हुए माटी को गीला करती रही। सत्य की सहेलियां गाल पर से हाथ नहीं हटा सकी, पर सत्य निश्चल रही। सिर्फ जब शारदा ने कहा, ननद जी अपने ही या तो अपने पांव कुल्हाड़ी मारी, तो वह बोली थी, कुल्हाड़ी तो बाबूजी ने आठ ही साल की उम्र में गले पर रख दी थी भाभी, नई बात कौन सी हुई, फिर भी एक साल और रह पाती। इतनी बड़ी जिंदगी में एक साल की कमी से क्या आता जाता है। गुस्से में लोग दूसरे ब्याह की या क्या तो कह रहे हैं, यदि वह कर ही बैठे तो ताज जिंदगी सौत की जलन के लिए जलते रहना होगा। शारदा यह बात सुनकर एक निश्वास छोड़ती हुई चुप हो गई। और जब भुवनेश्वरी ने रोते पीटते हुए उसका हाथ पकड़कर कहा, हम सबके लिए तुम्हारा जी कैसा नहीं कर रहा सत्य, तो उसने दूसरी ओर मुंह फेर कर कहा, करता है या नहीं, यह बात क्या ढोल पीट कर कहनी पड़ेगी? तो फिर अपने में जाना क्यों चाहती है? क्यों का कोई जवाब नहीं, आप ही तो कहती हो माँ निर्बुधिया सी रो रो करके मरती है, सोच तो देखे खुद किसका घर करती है। भुवनेश्वरी को इसमें भी होश नहीं आया, बोली, मेरी तो गनीमत है, यह टोला वह टोला तेरी तरह दस बीस कोस दूर नहीं है। अब सत्य के धीरज का बांध रोकना रुका, रो पड़ी, कहा, यह बात उस समय क्यों ना सोची थी, मैं तो इकलौती बेटी थी ना, नजर से दूर बहुत दूर गंगाहीन देश को विदा कर दिया। माया ममता होती तो ऐसा करती। पुन्नू को ही लो, साल भर की तो छोटी है मुझसे, खेलती फिर रही है और मुझे जाने कब परगोत्तर कर दिया। गला साफ करके उसने बात पूरी की, ऐसा नहीं किया होता तो गले में अंगोछा डालकर कोई खींच ले जा सकता था मुझे। बाबूजी ने बेटी पर ममता नहीं की, गौरी दान करके पुण्य कमाया, मुझे भी माया ममता नहीं है, निर्मोही बाप की निर्मोही बेटी हूँ मैं। और माटी पर लुढ़क कर फफकने लगी। बाप की आड़ में और माँ के सामने इस आलोचना की आंधी उठी थी। इस बार भी यही।
इस बार मोटा मोटी सत्य की ओट में सिर्फ सौदा बोली, धन्य हो भाभी, तुम्हें नमस्कार करूं या छीछी करूं या पैरों की धूल लूं तुम्हारी, सोच नहीं पा रही हूं। जवाब में सत्य ने झुककर सौदामनी के ही पांवों की धूल ली और हंसकर कहा, राम कहो तुम गुरुजन हो, छीछी ही करो जो सदा से पाती आई हो। सत्य के अंदर विराट समुद्र का जो आंदोलन चल रहा है उसे क्या वह लोगों के सामने फैलाकर रख दे? समुद्र का आंदोलन ही कहिए, फिर भी बाप के चले जाने के बाद टूट नहीं पड़ी वह। मजे में तेल बाती लिए दिए सजाने बैठी। उसके बाद घाट पर गई, बदन धोया, कपड़े खींचे और बहुत बड़े घड़े को भर लाई। बरामदे पर उसे रखकर गीले ही कपड़ों पर ठाकुर घर में संध्या बाती दिखाई, शंख फूका, तुलसी चौरे में जल डाला और कपड़े बदलकर रसोई करने बैठ गई। रात की रसोई आजकल सत्य ही बनाती है। सौदा से कह कहकर अपने हक यह उसने अदा कर लिया। सिर्फ रसोई करते समय उसकी आंखों से आंसू बह निकला था। फागुन के अंत में से बीच वैशाख तक कितने दिन हैं इसका लेखा वह नहीं लगा सकी और इसका कोई साक्षी भी नहीं। किंतु सत्य के जीवन में वह बीच वैशाख आनंद की मूर्ति जैसा दिखा था, दमकता चमकता रूप लिए नहीं, उस रूप के दर्शन नहीं मिले। पुन्नू के बिया में वह नहीं जा पाई। ऐन उसी वक्त पर एलोकेची पेचिश से चरमरा उठी थी। कथरी ओढ़े पड़ी वह सास बोल उठी थी, क्या बोली सौदा, मैके जाने के लिए उछल रही है? जब बाप दुलार से लेने आया था तब तो नहीं गई, और अब जब मैं मर रही हूँ कह दे उससे नहीं जा पाएगी। जो लेने के लिए आया है वह उसे उल्टे पांव लौटा जाए। मामी मरने को है, इस नाते सौदा परहेज करके बोलेगी या नहीं, वह झंकार उठी। उन लोगों ने तुम्हारी आदमी को शालिग्राम की तरह खातिर करके खिलाया पिलाया, एक गठरी सामान देकर सम्मान से विदा किया, और तुम उनके आदमी को उल्टे पांव लौटा दोगी? लौटा दो, मुंह उज्जवल होगा तुम्हारा। मेरा कहा मानो, दस पांच दिन के लिए भेज ही दो, बच्ची है। फिर यह सुना है कि यही फुआ इसकी सदा की साथिन रही है। एलोकेशी चीची करके बोली, तो फिर कह दो जाने को, और तुम ही क्यों रहोगी, तुम भी विदा हो जाओ। सिर्फ जाने के लिए पहले एक छुरी लाकर मेरे गले में चला देना। सौदा ने छुरी नहीं दी, आप भी विदा नहीं। उसने सिर्फ सत्य के जाने की तैयारी की, लेकिन नव कुमार आड़े आया। हठात मर्द मालिक की भूमिका अदा करते हुए बोल उठा, जाना वाना नहीं होगा किसी का, मेरी माँ मरने को है और कोई अपनी चचेरी फुआ के ब्याह का भोज खाने चली, कह दो सौदा दी, यह नहीं होगा। नव कुमार की इस घोषणा से सास ससुर ने निर्लिप्त होकर कहा, अब हम क्या कह सकते हैं जब नोबा। सौदा ने फिर भी कोशिश की, कहा, जैसे हर समय तुम लोग नोबा के लिए कहने से ही उठते बैठते हो, लेकिन काम नहीं बना। एलोकेशी ने गाली शराब देकर भूत भगा दिया। सत्यवती बोली, मैंने बाबूजी से कहा था कि मैं बिहार में जाऊंगी।
नवकुमार ने इस पर सौदा के मार्फत कहलाया, अगर कोई यह चाहती है हो कि समाज में हमारी हेटी हो तो जाए। सौदा जरा देर तक उसकी ओर ताकती रही, फिर अचानक हंसकर बोली, बड़े तो विज्ञ की तरह बोल रहे हो, असली बात क्या है सो बताओ। बहू का साथ तो अभी हुआ नहीं है, फिर भी इतना जी कैसा? सौदा की इस बात पर नवकुमार का मालिकाना भाव सहसा गायब हो गया। चाह कहकर हट गया। शायद यह भी सोचा सौदा दी क्या अंतर्यामी है, लेकिन अंत तक सत्यवती ही अड़ गई। सौदा जब अपनी कोशिश में कामयाब हो गई, तय हुआ कि न्योता रखने के लिए जब नवकुमार जाएगा तो साथ में बहू भी जाएगी, सिर्फ तीन दिन के लिए। वर वधु उधर विदा होंगे और इधर ये भी चले आएंगे। इस पर सत्यवती बोल उठी, ऐसी एक मुट्ठी भीख की जरूरत नहीं है मुझे। तीन दिन में तो घर के ही सब लोगों की शक्ल नहीं देख पाऊंगी, टोले की तो दूर रही। ऐसे जाने का क्या फायदा? लोग कहेंगे सत्य आई थी सत्य चली गई। छी, सुन लो इसकी बात, भात नसीब नहीं गहने की आशा। अरे मुट्ठी भर भीख भी तो नहीं मिल रही थी, कम से कम ब्याह तो देख लेगी। नहीं देखा तो क्या, जिसे न्योता रखना है वही जाए। फिर तो वह गया और ठीक नवकुमार ने हाथ जोड़कर कहा, माफ करो बाबा। अंत में नीलांबर ने ही उपाय किया। उस आदमी के हाथ चिट्ठी लिख भेजी, नवकुमार की मां मौत की सेज पर है, लाचारी किसी का आना संभव ना हो सका, न्योते के दो रुपए भेज रहा हूँ। रामकली उस चिट्ठी को देखकर देर तक चुप रहे। उसके बाद धीरे से बोले, ये रुपए तू जलपान के लिए रख ले राखू, और हाँ अंदर जाकर कह दे सत्य की सास की हालत नाजुक है, इसलिए वह नहीं आ सकी। उसके बाद शादी हो गई। वैशाख बीता, जेठ आषाढ़ भी बीत गया। रामकली की को नवकुमार की मां के मरने की खबर नहीं मिली। यह ना पाना क्या राजस्थान की रूखी हवा जैसा है, जो हवा सारी कोमलता और सरसता को सोख लेती है। नहीं तो रामकली धीरे धीरे इतना नीरस और कठिन क्यों हो गए? उन्होंने भल मानसता के नाते अपनी समधिन का कुशल क्यों नहीं पूछा है? बेटी को लाने बेहयाई का असम्मान है, यही क्या सोचा उन्होंने? अंतःपुर में विच्छेद व्याकुल माँ का एक हृदय जो रामकली की इस कठोरता के सामने मूक पीड़ा से स्तब्ध पड़ा है, इसे समझने की इच्छा क्यों नहीं हुई उन्हें? रामकली ने क्या यह सोचा कि इस बार भी उस रत्ती भर की लड़की ने ही बाप के सामने अपना अहंकार दिखाया? दृढ़ता का अहंकार, कठिनता का अहंकार। उसने यह कहना चाहा, देखो मैं भी कुछ कम नहीं हूँ। इसी से आहत पिता हृदय इस अंधेरे में दिशा खोकर चुप पड़ा रहा। सोचा देखा जाएगा, लेकिन कब देखेंगे वे? असमान उम्र के दो जने के शतरंज की चाल में कितनी ही बातें गुजर गई, जिनमें से एक भी गुजरने पर बेटी दौड़कर बाप के यहाँ आ सकती है, मगर कहना तो चाहिए। बेटी का बाप गले में धोती का छोर डालकर अर्जी पेश करे जब तो रामकली यह नहीं करने के। सो एक बार अपने नियम के मुताबिक वर्षा शरद जाड़ा बसंत बीत गया।
संध्या गायत्री पूजा आदि से निर्वृत होकर गृह देवता नारायण शीला का प्रसाद दो बताशे मुंह में डालकर पानी पीने के बाद नीलांबर बाबू ने आवाज दी, सौदा, आज मेरे लिए जलपान की तैयारी मत करना, तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मामा के लिए सौदा थोड़े से भुने चावल में नमक तेल मिला रही थी। घर में खोए की बर्फी, नारियल के लड्डू थे, काम चल जाएगा। नीलांबर आजकल रात में ज़्यादा कुछ नहीं खाते। मामा की हाँक सुनकर सौदामनी निकली। क्यों, आपकी तबीयत को क्या हो गया मामा? क्या पता भूख नहीं। इतना कहकर रोज की तरह बदन में बनियान डाल कंधे पर अलवान रखकर रात को चराई में वे निकल पड़े। सत्यवती कमरे से निकली, कहा, तबीयत अगर खराब है तो ससुर जी जाड़े की इस रात को बाहर क्यों निकले? सौदा ने हंसी रुककर कहा, क्यों निकले यह तो उनसे खुद ही पूछ सकती है। सुन लो जरा, मैं उनसे बोलती हूँ। अरे हाँ, सौदा होठ दबाकर हंसने लगी। सत्य ने झट सौदा का हाथ पकड़ लिया और संदेह के स्वर में बोली, अच्छा कहो तो ननद जी, ससुर जी जब भी टहलने जाते हैं तो तुम इस तरह हंसती क्यों हो, कहाँ जाते हैं? हाय राम, हंसती कब कब हूँ, जाते होंगे शतरंज पाशे के अड्डे पर। तो तबीयत खराब होने पर भी जाना पड़ेगा, आंधी पानी गाज गिरने पर भी नहीं छूट सकता। तुम लोग मना नहीं कर सकती हो? मना? बाप रे, वह खिंचाव यमराज के खिंचाव से भी ज्यादा है। सौदा ने फिर अपनी हंसी को दबाया। मैं ससुर जी से बात करती होती तो उनकी यह जान मारू लत छुड़ा देती। तो फिर यही कोशिश करके देख, खुद से कहते ना बने तो अपने दुल्हा से कहलवाना, वह तो लायक लड़का है, यदि बाप के इस बुरे नशे को छुड़ा सके। यह नहीं कि बात सत्य को जची नहीं, बल्कि सौदा की बातों में उसे कैसे तो एक छिपे हुए कौतुक का आभास मिला। उसमें यही संदेह जोर पकड़ गई कि ससुर का यह नशा शतरंज पाशे के अड्डे का नहीं है। रात को कमरे में पैर रखते ही सत्य ने पहली बात यही उठाई, अच्छा ससुर जी रोज रोज रात को कहाँ जाते हैं कहो तो? हाँ, कुछ दिन हुए सत्य को रात का अधिकार मिला है, मिला है सौदा ही, ही की कोशिश में, और सौदा की कोशिश नवकुमार के प्रति करुणा है, वरना बहू तो हिलडुल ही नहीं रही थी। नई बहू के सपने में विभोर नवकुमार ऐसे प्रश्न के लिए तैयार नहीं था। इसी से वह सक पका गया और कहा, नहीं जानती हो? जानती होती तो तुमसे पूछती। नवकुमार गंभीर हो गया। बाप गुरुजन है, उनके बारे में आलोचना ना करना ही ठीक है। सत्य ने भवों पर बल ढाल कर कहा, गुरुजन की निंदा करना दोष है तो क्या उनके बारे में कुछ कहना भी दोष है? यही तो निंदा की बात है। ब्राह्मण होकर बागदी टोले में जाना, उन सब के हाथों से पानी पान खाना, यह सब क्या कोई गुण की बात है? बागदी टोले में जाना, उनके हाथ का पानी पान खाना, सत्य को मानो उसके पति ने धोबी के गांठ पाट से पटक दिया हो। वह सक पकाई, पूछा मतलब? नवकुमार ने सत्य की उम्र का ख्याल नहीं किया। वह सारी
प्रश्न की आधार है, उसकी यही धारणा है, इसलिए उदास सा बोला, मतलब मतलब अगर ना समझो तो लाचारी है। बाप के बारे में खोलकर क्या कहूँ, कहते हैं ना पिता स्वर्ग पिता धर्म। नहीं तो घाट वाट में जब उस बागदिन को देखता हूँ तो गुस्से से तन बदन में आग लग जाती है, लेकिन करूँ क्या, जी को समझाना पड़ता है, जो भी हो माता के ही समान है। पूज्य पिताजी के बारे में कुछ नहीं कहूँगा, कहकर भी सब कुछ बताकर नव कुमार ने निश्चिंत होकर प्यार से स्त्री को करीब खींचना चाहा। लेकिन यह क्या, रोज की वह प्रसन्न प्रतिमा एकाएक पत्थर की मूर्त क्यों बन गई? सत्य सचमुच ही पत्थर जैसी सख्त हो गई थी और उसके उस शरीर का मन, वह मन भी क्या एक अनजाने डर से काट हो गया? हाँ, डर से, जैसे डर से बहुत बहुत पहले बालिका सत्य का मान कटवा की बहू शंकरी के बारे में एक अनजान अंधेरे के आदमी की बात सुनकर काट हो गया था। लेकिन उस दिन अंधेरा था, सिर्फ डर। आज उस अंधेरे में बिजली की तीखी चमक सी आंखें चौंधियाने वाली एक ज्योत थी। आज की सत्य वह अबोध बालिका नहीं थी। संसार तत्व का वह बहुत कुछ जान चुकी थी, इसलिए भय के गाढ़े अंधकार में दब दब करके जल उठी थी बिजली की चमक। एक आध बार कोशिश करके निराश होकर नव कुमार ने कहा, तुम्हें क्या हो गया है? दिन भर से के बाद सुख दुख की दो बातें करूंगा, जरा हंसी खुशी होगी, इसी उम्मीद से हाँ किए रहता हूँ। सत्य ने रूंधे गले से कहा, खुशी खुशी? कुछ कुमार के यहाँ के बर्तन तो नहीं है कि फरमाइश पर ही मिल जाए, यदि हंसी खुशी के लायक मन ना हो तो। निर्बोध नव कुमार ने मजाक की नाहक चेष्टा करते हुए कहा, लेकिन इसमें तुम्हारे इतने दुखी होने का क्या आधार है? आखिर में तो रुको भी। कमरे की दीवार दीवार से तीखे धिक्कार का एक स्वर टकराया। जाड़े की रात की वजह से कुछ गला खोलकर बात की जा सकती है, और सच पूछिए तो सत्य ऐसी लज्जावती बहू भी नहीं है। उसके गले की आवाज दूर तक सुनाई पड़ती है। धिक्कार देकर सत्य कथरी को गले तक ओढ़कर उधर की मुंह किए बोली, घृणा की इस बात को लेकर हंसी मजाक करते तुम्हें शर्म नहीं आती? मैं लेकिन साफ कह देती हूँ, अब से यदि मैं ससुर जी की श्रद्धा भक्ति ना कर पाऊं तो मुझे दोष मत देना। नव कुमार मनी मन अपने को ही भला बुरा कहने लगा, छी कैसा गधा हूं मैं, बाबूजी कहाँ जाते हैं नहीं जानता, यही कहने से हो जाता। अपनी बीवी को तो वह जानता है, ठीक है, गंगा जल और कहीं बिगड़ उठी तो उफ, अजीब एक बक्की है। एक बार नव कुमार का कौन सा झूठ तो पकड़ा गया, पांच दिन तक बोलचाल बंद। हार पार कर निताई से राय सलाह लेकर नव कुमार ने एक श्लोक सुनाया, स्त्री से झूठ कहने में पाप नहीं है। तब जाकर स्त्री के मुंह का ताला खुला। अवश्य ताला शास्त्र के वाक्य को मानकर नहीं, प्रतिवाद के लिए खुला।
सत्य ने तेज दिखाकर कहा, चुप चुप, शास्त्र की रहने दो। जो शास्त्र कहे कि झूठ में पाप नहीं है, उस शास्त्र की में मुझे अरुचि है। स्त्री क्या आदमी नहीं है? उसमें भगवान नहीं बसते। अब तुम्हारी किसी बात का विश्वास करूंगी मैं? जो भी हो, झगड़े के बहाने ही बातों का बंद दरवाजा तो खुला। अब की ना जाने क्या हो। सत्य सोच रही थी, छी, उसके ससुर का यह चरित्र। ससुर के चरित्र की बहुत सी खामियां देख चुकी है वह। नीचता, क्षुद्रता, स्वार्थपरता में अपनी स्त्री एलोकेशी से वह कुछ कम नहीं है, किंतु इस खामी से तो शर्म और नफरत से के लहू के कण भी रो रो कर उठे। इस उम्र में ऐसी हरकत, और मजा यह है कि इस बात को यह सभी लोग जानते हैं ना। ऐसे ससुर की वह भक्ति नहीं करेगी, इसके लिए लोग जो चाहे कहें। सहसा सत्य के सर्वांग को आलोड़ित करते हुए रुलाई का एक प्रबल वेग आवेग उमड़ा और इतने लंबे अरसे के बाद बाप पर तीखे अभिमान से उसका हृदय फटने लगा। इस घर में आकर बहुतेरी नीचता, क्षुद्रता और हृदयहीनता उसने देखी। अशिक्षा और कुशिक्षा का फल समझकर सह गई, किंतु आज एक बूढ़े आदमी की ऐसी चरित्रहीनता की गंदगी मानो उसे उठा उठाकर पटकने लगी। इसलिए जो सत्य हजार सताए जाने के बावजूद कभी नहीं रोती, वह आज आंसू से तकियों को भिगोती हुई कहती रही, बाबूजी दस पाँच नहीं, महज एक ही तो लड़की थी तुम्हारी, बिना देखे सुने ऐसे घर में डाल दिया। ऐसे ऐसे विलक्षण थे तो हो तुम और तुम्हारा विचार। और रोते रोते सत्य सो गई। लेकिन रात कम सोई है, इसलिए देर तक सोएगी, यह सुख बहू के भाग्य में नहीं जुटता। रोज की तरह ही तड़के उठकर स्नान शुद्ध होकर भारी मन से वह नारायण के कमरे को संवारने गई। आदत के मुताबिक चंदनौटी खींचकर चंदन जो घिसने गई, उस बात से बिजली की सिरहन सी पैदा हो गई। इस जतन से चंदन घिसने, फूल तुलसी चुनने और धूप दीप से घर भरने की क्या कीमत है। इन उपकरणों से नीलांबर बाबू ही तो पूजा करेंगे। उन्हें कुछ खांसी की शिकायत है, इसलिए सुबह नहाते नहीं है। मुंह हाथ धोकर तशर का कपड़ा पहनकर पूजा के आसन पर बैठते हैं। लेकिन नहाए भी तो क्या? देह, मन, आत्मा जिनका सब कुछ अपवित्र है, स्नान से वह शुद्ध भी क्या होगा? हाथ समेटकर घुटनों में मुंह गाड़े सत्य बैठी रही। फूल तोड़ना, तुलसी बिनना नहीं हुआ। बड़ी देर के बाद सौदामनी उधर आई, चौंक कर बोली, अरे क्या हो गया बहू, ऐसे क्यों बैठी हो? सत्य चुप। हड़बड़ाकर सौदा दरवाजे की चौखट तक बढ़ाई, बोली, जी खराब लग रहा है। सत्य ने सिर हिलाया। तो मैके के लिए कैसा जी कर रहा है? सच तो कितने दिन हो गए। सत्य उठ खड़ी, बोली, मैके के लिए जी कैसा करते कभी देखा है? कह रही हो। सौदा उसकी बड़ी ननद है, तो भी इसे इतनी छूट है। सौदा हंस पड़ी, कहा, सो तो देखा है, तो दूल्हे से कहला है नहा की तो बोलो ननद जी, वैसे टुच्चे विषयों में तुम्हारी बहू नहीं हारती। मेरा मन ठीक नहीं है, आज से पूजा घर का काम मैं नहीं करूंगी।
अचानक ऐसी घोषणा से सौदा ने स्तंभित होकर कहा, सो क्या बहू, बस यही गुरुजन के बारे में कुछ कहना नहीं चाहती, लेकिन ससुर जी आकर पूजा के आसन पर बैठेंगे यह सोचकर संवारने की इच्छा मेरी जाती रही। भय से सौदा ने अपने ही मुंह पर हथेली रखकर धीरे से कहा, हाय राम, मामी ने सुन लिया तो वे जिंदा नहीं छोड़ेंगी। सत्य ने सूखे गले से कहा, इस घर में अब जिंदा रहने की भी इच्छा नहीं है ननद जी। सौदा अवाक, कैसी बात है? इसका मूल कारण ससुर के बारे में सत्य ने जो कल पूछा था वही है, इसमें संदेह नहीं, लेकिन उससे इस रणमूर्ति का कौन सा संबंध है सौदा समझ नहीं सकी, समझ सकने की बात भी नहीं। सौदामनी की काफी उम्र हुई है, यह सब बात उसके लिए कुछ भी नहीं। आस पास में हरदम देखते देखते हाड़ मांस स्याह हो गया, लिहाजा पति पुत्र के सिवाय और किसी की चरित्रहीनता से जो इतना विचलित होना संभव है, यह सौदा की धारणा से बाहर है। लेकिन दूसरी बातों में सौदा बुद्धिमती है, इसलिए इस बात पर ज्यादा जोर न देकर बोली, ठीक है, मैं झटपट नहाकर यह सब कर करा देती हूँ, तुम चली जाओ। नाराज ना होना ननद जी, मेरा मन मान ही नहीं रहा। तुम्हें कौन कौन सा काम हो ब, काम है बता दो, मैं किए देती हूँ। और सच ही सत्य पूजा घर से बाहर निकल आई। खैर, पूजा घर की जिम्मेदारी जिम्मेदारी तो सौदा संभाल देगी, लेकिन बहुओं का और भी तो एक काम है सवेरे का, वह कौन झेलेगा? सवेरे मुंह में पानी डाल डालने से पहले सास ससुर की पद वंदना सत्य के नित्य नियमित कर्म में शामिल है। एलोकेशी ने सिखलाया है, सत्य इसे करती आई है, लेकिन आज सत्य ने बड़ा ही दुस्साहसिक संकल्प किया। उसे सही सलामत ना रहने दिया जाए यह भी मंजूर, लेकिन उस अपवित्र आदमी के चरणों की धूल वे माथे पे नहीं लगाएगी। गुरुजन है तो क्या किया जाए? वे यदि इतरंजन का आचरण करें। एलोकेशी भी सवेरे सवेरे ही नहाकर पूजा घर में दाखिल होती है। गृहस्थी के कामकाज का तो कोई भार नहीं है, सौदा है, बहू है। एलोकेशी को देवता ब्राह्मण में बड़ी भक्ति है। नीलांबर सवेरे वहीं रहते हैं, चंडी पाठ करते हैं, महिमन स्रोत पढ़ते हैं। पति पत्नी में जो भी बातें होती हैं यही होती है, क्योंकि बातचीत करने का जो असली समय है वह तो एलोकेशी के हाथ से बाहर है। मसहरी वार्तालाप का उपाय कहाँ? सत्य रोज यही उन दोनों को प्रणाम कर चाहते हैं, लेकिन आज सत्य का पता नहीं। कुछ देर के बाद सौदा को बुलाकर एलोकेशी ने खींच के साथ कहा, आज नवाब नंदिनी का पता नहीं गई कहाँ? सौदा समझ गई माजरा क्या है और बहू की बेवजह जिद से जरा आजिज भी हुई, फिर भी संभल कर कहा, जाएगी कहाँ, वह रही उधर। सौदा कल्पित उधर की तरफ देखने लगी। एलोकेशी ने कहा, श्रद्धा से या अश्रद्धा से सास ससुर के चरणों पर सिर नवाती है, आज से शायद वह भी बंद है क्या?
नीलांबर स्रोत पाठ करते हुए उत्कर्ण हो उठे। सौदा तब तक हवा हो गई। जाकर सत्य से कहा, क्यों रे बहू, आज प्रणाम नहीं ठोका, क्यों? सत्य हाथ का काम चुकाकर उदास बैठी थी। गर्दन घुमाई बिना ही बोली, नहीं, सास को खटका है, जाना झटपट निपटा। जैसे कि सत्य भूल गई, याद दिला दे रही है। सत्य ने कहा, दोनों एक जगह बैठे हैं, एक को प्रणाम करूं और एक को नहीं, यह अच्छा नहीं दिखता। सौदा अब अजीजी को नहीं छिपा सकी। तू भी बहुत अति करती है रे बहू, स्वभाव दोष किस मर्द की नहीं है? तुम्हारे बाबूजी की तरह थोड़ी ही सब देव चरित्र हैं, तो क्या स्वभाव दोष के चलते ससुर का पावना प्रणाम भी रद्द हो जाएगा? बाबूजी की बात मत करो ननद जी, लेकिन जो मेरा जी नहीं चाहता वह काम मैं नहीं कर सकती। एक तरह से तो वे पतित हैं, शालिग्राम की पूजा कर उनके हाथों होनी ही नहीं चाहिए। सत्य शायद उत्तेजना से जोर जोर से सांस लेने लगी। सौदा को कुछ देर तक बोलने की शक्ति ही ना रही। कुछ देर काट की मारी सी खड़ी रहने के बाद बोली, तेरी जैसे मैं पढ़ी लिखी नहीं रे बहू, इतनी बातें समझ सकने की सामर्थ्य नहीं। मैं बस सार बात समझती हूँ कि जो चाहे जो करे, मैं अपना कर्तव्य करती जाऊंगी।
सत्य, मन में विरक्ति रखकर भक्ति दिखाने ही क्या कर्तव्य है? इसका जवाब सौदा तुरंत नहीं दे सकी। कुछ कहने जा ही रही थी कि तब पीछे आकर बाघिन खड़ी हो गई। मन में उनके संदेह का धुआं जैसे समझ लिया कि कुछ ना कुछ तो हुआ है। बाघिन से ही झपट कर बोली, कर्तव्य कर्तव्य अकर्तव्य की क्या बात हो रही है अरे सौदी? सौदा चुप, सत्य भी चुप। एलोकेशी ने ही फिर टोका, मुंह में बोली क्यों नहीं है? दोनों में क्या राय सलाह हो रही थी? तू मेरा ही खा पहनकर मेरी ही बहू को फोड़ेगी सौदा? मेरे घर से जाएगी कब तू? बात कुछ नई नहीं, एलोकेशी की बात की यही मात्रा है। सौदा कभी जवाब नहीं देती, लेकिन आज एकाएकी वह विचलित स्वर में बोल उठी, तुम्हारी बहू को मैं कभी कुछ बुरा नहीं सिखाती मामी, सत परामर्श ही देती हूँ। सच है कि झूठ तुम्हारी बहू ही बताए। बहू सास के सामने बोलती नहीं, पर सत्य जब तब इस नियम को तोड़ देती है और आज भी टप से बोल उठी, यह बात हजार बार सत्य है। ननद जी मुझको नेकी सलाह देने आई थी, मगर यह सलाह मुझे वाजिब ना जचे तो आप इधर आ गई, अच्छा ही हुआ। कहकर सत्य ने सास के चरणों की धूल को सिर से लगाया, कहा, और चाहे जो हो, आप सती लक्ष्मी हैं। सती लक्ष्मी पहले तो अचकचा गई, फिर बोली, इन सब बातों का मतलब क्या है रे सौदा? मतलब तो मैं भी नहीं समझती मामी, बने तो बहू ही समझावे। आज सौदा को वास्तव में गुस्सा आया। यह क्या, तिल को ताड़ करना, जान सुनकर कचकच को बुलाना, दुनिया में जो बात किसी ने ना सुनी, नहीं सोची, नहीं कही, नहीं वही बात इस बित्ता भर की लड़की के दिमाग में आती कहाँ से है? और यह कलेजा, सत्य का कलेजा वह बहुत बार देख चुकी है, देखकर मूर्छित ही होने होने को ही, लेकिन आज की घटना से उसकी तुलना नहीं हो सकती। सच, सच ही तो तुलना नहीं हो सकती, क्योंकि जाते जाते भी सौदा ने सुना, सत्य कह रही है, कहने में सिर झुका जा रहा है, फिर भी कहे बिना नहीं रह सकती। ससुर जी के पैरों की धूल माथे पर लेने की अब इच्छा नहीं रही, जब तक नहीं जानती थी तब तक। बात के अंतिम हिस्से को सुनने का साहस सौदा को नहीं रहा। वह बेवजह ही झट से घड़ा उठाकर घाट की ओर चली गई। बड़ी देर के बाद कमर पर घड़ा लिए वह धीरे धीरे पिछवाड़े के दरवाजे पर आ खड़ी हुई। नया कोई शब्द नहीं, सन्नाटा। तो क्या कोई हत्याकांड हो चुका? यह मसान सी निस्तब्धता। बरामदे पर आकर सौदा लेकिन अवाक हो गई। उसने देखा बिचले कमरे के दरवाजे के सामने अंगोछे में बंधी कुछ गठरिया है और मामी मामा दोनों मिलकर एक फटे कपड़े में सामान को बांध रहे हैं। क्या है ठीक समझ में नहीं आया। अप्रत्याशित सौदा के कलेजे का लहू जमसा गया। इतनी देर में वह सारी तैयारी हो गई और हुई भी की तो क्या यह बहू से हार कर घर छोड़कर जा रहे हैं? सौदा से आंखें मिलते ही एलोकेशी ने कहा, ननद भाभी मिलकर मजे में घर गृहस्थी चला, पापी तापी लोग विदा हो रहे हैं। घड़ा रखकर सौदामनी बैठ गई। बोली, पागल हुई हो मामी? पागल भी हुई तो दुनिया दूसेगी नहीं सौदा। बस धर्म से पूछ ले, आदमी इसमें पागल ना हो तो किसमें हो? सौदा ने गला उतार कर कहा, वह तो पागल है, उसकी बात कभी बुरा मानना। पागल पागल गेहुअन है गेहुअन। बहू की तरफ से तू वकालत मत कर सौदा। इतने बड़े एक गण्यमान्य व्यक्ति को बेटा पुतोह होने के धिक्कार से जान देने जा रहे थे, बहुत मना मनु कर लौटाया, अब गुरुधाम जा रहे हैं, उसके बाद जो नसीब में। एलोकेशी जल्दी जल्दी गठरी बांधने लगी। सौदा के जी में आ रहा था कि दौड़कर जाकर बहू से कहे, भला चाहती है तो पैरों पकड़कर माफी मांग, लेकिन जानती है बेकार है कहना। बैकुंठ से खुद नारायण भी आए तो सत्य को डिगा नहीं सकते। सत्य में गुण बहुत है, मगर यही एक बहुत बड़ा दोष है, जिद्दी है। औरत को की इतनी जिद। सो सौदा ने इधर ही संभालने की कोशिश की, लेकिन तुम लोग क्यों घर छोड़ोगी? घर क्या बेटा पुतहू का है? ना सही, जहां रहकर उसका मुंह देखना पड़ेगा वहां नहीं रहेंगे। बस इतनी देर के बाद नीलांबर ने जबान खोली। यह बात उन्होंने ही कही। खैर घर से लेकिन यूं ही बात तो नहीं जा सकती। मैंने रसोई चढ़ाई है, दो कर मुंह में तो देना ही होगा। समंदर में जैसे फिलहाल बालू का बांध। रसोई चढ़ाई जरूर थी, लेकिन रसोई की हालत के बारे में अब कोई पता नहीं। लकड़ी जलाकर चूल्हा ठंडा भी हो गया होगा। अचानक नीलांबर हुंकार से कर उठे, इस घर में अब पानी की बूंद क्या घूंट नहीं ले सकता हूँ? सौदा की छाती धड़कने लगी। मामी से वह बहुत कुछ बोल सकती है, लेकिन मामा से? वह उल्लासी के हाथ में पानी पीते हैं, पान खाते हैं, बहुतेरी बातें मालूम है, तो भी तो डर नहीं गया। लेकिन यह बहू, भय को जय के करने के मंत्र उसे कहाँ मिला? जिस मंत्र के जोर से साफ कह सकी वे तो पतित है। शालिग्राम की पूजा उनके लिए उचित नहीं।
सौदा सोचने लगी, नोबा भी आज ही हाट में देरी कर रहा है और ऐसे दुर्दिन में ही क्या हाट का दिन होना है? सौदा क्या करे, जाकर बहू का पांव पकड़े या रसोई का में सांकल लगाकर कहीं आंचल बिछाकर सो रहे, उसे ही क्या पड़ी है? आखिर उसी के दोष से तो नवकुमार के माँ बाप घर नहीं छोड़ रहे हैं। साहस देखकर साहस होता है और दुस्साहस देखकर दुस्साहस। इसलिए उसने दूसरा ही रूप धारण किया। बोली, ठीक है, मैं जाकर चूल्हे में पानी डाल देती हूँ। और वह चली गई। जाकर देखती है क्या, रसोई के बरामदे में बैठी सत्य साग बीन रही है। उसकी शक्ल से कुछ समझ में नहीं आया। सौदा से रहा नहीं गया, बोल उठी, पिंड के इस काम का क्या होगा, खाएगा कौन? मालिक मालकिन तो घर छोड़कर जा रहे हैं। सौदा को हैरान किए देती हुई सत्य बोल उठी, घर छोड़ना इतना आसान नहीं है ननद जी। संसार को छोड़ते हुए कोई सारे संसार की चीजों की गठरी बांधकर नहीं ले जाता। अरे तुम नाहक ही सोच रही हो, कोई नहीं जाते कहीं का। मैंने चूल्हे का आंच उसका दी है, तुम अब संभालो। और सत्य का कहा ही ठीक निकला। अंत तक दोनों ने घर छोड़ने का संकल्प को छोड़ दिया। सिर्फ खाने के वक्त जरा ज्यादा मिन्नत खुशामद करनी पड़ी। वे दोनों रुके नवकुमार के निहोरा से। नवकुमार ने दोनों के पैरों पर सिर पटका और माँ के पैर छूकर कसम खाई कि बहू को डांट फटकार देगा। और नोबू को आज तक जो कभी नहीं किया था वही कर बैठा। दिन में ही बीबी से बोल पड़ा, लेकिन बगछक निहोरा विनती करके हाथ जोड़कर सत्य को सीधी राह पर लाने को में कामयाब हो सका। अंत में जब उसने खुदकुशी करने की धमकी दी तो सत्य ने कहा, पुरुष के बजाय तुम औरत होकर क्यों नहीं पैदा हुए? विधाता का ना एक ही रहस्य है। खैर, यदि श्रद्धाहीन प्रणाम की ही तुम्हें इतनी जरूरत है तो कल से वह भी ढोंग करूंगी। रात को लेकिन नव कुमार का रूप ही दूसरा था। सुंदरी और तरुणी स्त्री से बोलचाल बंद होने का दुस्साहस, कष्ट सहने की शक्ति उसमें नहीं। इसलिए खुशामद में बोला, माँ बाप को सुनाते हुए तुम्हें जरा डांट फटकार करनी पड़ी, नहीं तो कहेंगे कि बेटे ने बहू को माथे पर चढ़ा रखा है। आज मुझे बात करने का जी नहीं है, माफ करो। सत्य ने करवट बदल ली। कुछ देर गुजर जाने के बाद वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। कहा, मैं कलकत्ता जाऊंगी। नवकुमार चौंका, कलकत्ता? कलकत्ता जाओगी? अब समझ में आया तुम्हारा दिमाग ही खराब हो गया। क्यों? दिमाग खराब हुए बिना कोई कलकत्ता नहीं जाता? तुम्हारे मास्टर का दिमाग खराब है। मास्टर से तुम्हारी तुलना? अरे वे तो मर्द हैं, अकेले जाते हैं अकेले आते हैं, अपने दोस्तों के यहाँ ठहरते हैं, तुम इनमें से कौन सा कर सकोगी? सत्य ने कहा, मैं मर्द नहीं हूँ, तुम तो हो। तुम नहीं जा सकते, तुम्हारे ही साथ जाऊंगी, डेरा लेकर रहूंगी। नव कुमार अवाक, तुम्हारे साथ साथ मैं भी पागल हुआ हूँ। माँ बाप घर द्वार छोड़कर कलकत्ते में डेरा लेने जाऊं, आखिर क्यों? क्यों बताऊं? इसलिए कि देखोगे तुम्हारे इस बरईपुर के बाहर भी दुनिया है। देखने की मुझे जरूरत? सत्य ने बड़े धिक्कार के स्वर में कहा, जरूरत क्या है? आपने अपने बरईपुर के इस कुएं में रहकर इससे समझने की जरूरत ही ना होगी।
नव कुमार ने मतलब नहीं समझा। वह एक जोरदार दलील ज़ोर के साथ दे बैठा, औरत औरत कलकत्ता जाएगी? जात धर्म कुछ रहेगा? सत्य ने कहा, ससुर जी के अगर जात रह गई तो शालिग्राम को छूने का अधिकार रह गया हो तो कलकत्ता जाने से मेरी भी जात नहीं जाएगी। फिर वही बात, पुरुष ढाई कदम बढ़ाए कि शुद्ध, औरतों का ऐसा होगा? चमड़ा वाले नल का पानी पीना पड़ेगा, मालूम है ना? पीना पड़ेगा तो पीऊँगी। वहाँ और दस ब्राह्मणों की जाति भी तो रहती है, जो गति हो रही है वही होगी। क्या हलदारों का मझला लड़का कलकत्ता नहीं गया? गया है। बहू को लेकर नहीं तो क्या मरी बहू को मसान से उठाकर ले जाता? हलदार का लड़का नौकरी करने गया है? सत्य ने दृढ़ता से कहा, तुम भी उसी के लिए चलो। नव कुमार उपहास की हँसी हँसते हुए बोला, मैं मैं कलकत्ता जाऊँगा नौकरी करने के लिए? अरे क्यों नहीं, तुमने जितनी अंग्रेज़ी सीखी है, इस इलाके में किसी ने सीखी है? और दिन होता तो नींबू की, नींबू स्त्री की स्वीकृति से गल जाता, लेकिन आज उसके जी में सुख नहीं था। नहीं था वह सुख, वह बोला, सिर्फ़ विद्या रहने से ही तो नहीं होता। सत्य ने जुड़ी भौं को सिकोड़ कर कहा, तो तो और क्या चाहिए? साहस चाहिए। सत्य जरा देर चुप रही, फिर झट से बोल उठी, वह मैं दूँगी। इतने बड़े भरोसे से भी लेकिन काम नहीं हुआ। नवकुमार ने खिजलाकर पूछा, पराई नौकरी की पड़ी ही क्या है? मुझे क्या अन्न की कमी है? ठीक से चला पाए तो हाथ पर हाथ धरे बैठे बैठे ही चला सकता हूँ, गुलामी क्यों करने जाऊँ? सत्य, बैठा बैठा खाऊँगा। इस प्रवृत्ति को मिटाने का सबक लेने के लिए जाना ज़रूरी है। बहुत बहुत बात कही होती रही। नवकुमार ने आखिर कहा, मैं साफ़ कह देता हूँ, मुझसे ना होगा। और सत्य भी अडिग हो गई। और मैं कह देती हूँ, कलकत्ता में जाऊँगी जाऊँगी जाऊँगी, देखूँगी कि औरत औरत के कलकत्ता जाने से माथे पर वज्र गिरता है या नहीं। लेकिन यह देखने में सत्य को बहुत दिन लग गए थे। गीले लत्ते की आँच में सुखाकर उसकी बाती बनाकर तब दिया जलाएँ तो समय तो कुछ लगता ही है ना। तब तक सत्य दो बच्चों की माँ भी बन चुकी थी। जाड़ा, गर्मी, वर्षा, बसंत की अटूट श्रृंखला के श्रृंखल में बंधी नियम तांत्रिक धरती के राज्य की प्रधान प्रजा इन मनुष्यों के जीवन में लेकिन ना तो नियम की निश्चिंतता है, ना ही श्रृंखला का भरोसा। उसे ना तो विधाता ना प्रकृति किसी ने कभी निश्चित नियम का भरोसा नहीं दिया। इसलिए स्वस्थ और सहज आदमी भी रात को सोने जाने से पहले दृढ़ विश्वास के साथ यह नहीं कह सकता कि सुबह की रोशनी वह देखेगा या नहीं। नहीं कह सकता कि उसके भरे बसंत के बीच में वज्र का अभिशाप नहीं आएगा। शरद की सुनहली किरण को धोते हुए बेरोक बारिश शुरू नहीं हो जाएगी ना। इसके बारे में आदमी बलपूर्वक नहीं कुछ कह सकता। उसे पता नहीं बड़ी बड़ी उम्मीदों से गढ़े उसके सुख के संसार को कब अचानक मौत पंजा तहस नहस कर देगा।
उस घर को आकस्मिक दुर्घटना या असाध्य रोग परेशान कर देगा। कौन कह सकता है कि अपने ये अमोघ नियम लिए इस अनियम के देवता कहाँ बैठे। फिर भी रामकली कविराज के यहाँ लगातार आने वाली दुर्घटनाओं ने इलाके के लोगों को हतचकित कर दिया। उनके बाहर का उतना बड़ा घर आग से जल गया। इसमें भी किसी को उतना आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि अग्नि देवता की भूख किस्मत को ही मार तो है, पर उसमें आदमी की असावधानी या कारसाजी की साफ छाप होती है। और फिर रामकली पर भाग्य की वही पहली मार थी। उनके घर की अगलगनी को दुश्मन की कारसाजी साबित करने की कोशिश भी किसी ने नहीं की। यह निरी लापरवाही का ही नतीजा है, सबने ही समझा था। बात ये थी, नियम था कि पड़ोस के घरों में यही आग ले जाई जाती। जरूरत पड़ने पर सदा पड़ोसियों के यहाँ से कोई ना कोई आकर इनकी रसोई से जलती हुई लकड़ी ले जाया करते। उन सब के चूल्हे में नारियल के सूखे पत्ते, सूखे गोईठे, छोटी छोटी लकड़ियां डाल पत्ते पड़े ही होते। जलती लकड़ी उनमें डालते ही काम बन जाता। रामकली के यहाँ रोज सवेरे सवेरे तीन चार चूल्हे जलते हैं, लिहाजा पड़ोसी अपने यहाँ आग सुलगाने का बेकार झमेला क्यों करें। काम तो यह झमेले का है। सोले की लकड़ी रखो, चकमकी ठोको, समय लगता है। उससे तो जिस दिन बात की बात है, बगल में के घोषाल की विधवा लड़की तोरू एक पहर दिन को इस घर में एक जलती हुई लकड़ी लेकर अपने घर जा रही थी। सिर के ऊपर खुले आसमान से एक ढड़कौआ काका कर उठा। ढड़कौए का बोलना अपशकुन है, यह कौन नहीं जानता। घोषाल की लड़की तोरू भी जानती है। उसे यह भी मालूम था कि जिस दिन वह विधवा हुई उस दिन जाने कहाँ तो लगातार डड़कौआ बोलता रहा था। तिस पर आज चतुर्दशी थी। तोरू का कलेजा कांप उठा, जल्दी जल्दी डेग बढ़ाया, लेकिन बाधा पड़ी। वह कौवा और नीचे उतर आया और लगभग उसके माथे के ऊपर एक चक्कर लगाकर का कर उठा। तोरू का कलेजा बर्फ हो गया। हित हित ज्ञान जाता रहा, क्या करते क्या हुआ इसका ख्याल रहा रहा और उसने हाथ की वह जलती लकड़ी कौवे पर दे मारी। और कहना फिजूल है, कौवे का तो बाल बाका न कर सकी, सीधे रामकली के बाहर वाले घर के छप्पर पर जा गिरी। बैठक का चंडी मंडप यह सब तो रामकली का पक्के का था, लेकिन एक साथ ज्यादा लोगों के ख्याल से बाहर उन्होंने दो बड़े छप्पर डलवा रखे थे, बिल्कुल पास पास अगल बगल। वे दोनों अग्निदेव के नैवेद्य बन गए। तोरू केवल असावधान ही ना थी, अनमनी भी था अनमनी भी थी। उसने यह ख्याल भी नहीं किया कि वह लकड़ी कहाँ गिरी या गिरकर उसने क्या किया। वह फिर वहीं लौटी और दूसरी एक जलती लकड़ी लेकर घर लौटी। उस लकड़ी के कारनामे का पता तब चला जब आग लपलपाती लपटों को और धुएं के बादलों से आसमान भर गया और मोहल्ले भर के लोगों की चीख आसमान में टूट पड़ने लगी। मूर्ख तोरू यह कह कहकर छाती पीटते जा रही थी कि हाय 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 हाय, यह सर्वनाश तो मुझसे ही हो गया। लेकिन उसके चाचा ने इशारे से चुप चुप करके उसे चुप करा दिया।
किंतु आग को रोका नहीं जा सका और रोका भी जाता कैसे? पोखरे से घड़ा घड़ा पानी लाकर उड़ेलना ही तो एक उपाय था। रामकली के गंभीर गले ने ऐलान कर दिया, आग पर पानी डालने की जरूरत नहीं, उसे उससे आग और फैलेगी। चंडी मंडप की दीवार पर पानी डालो, जिनके घर आसपास है वे अपनी अपनी दीवारों को ठंडी करें। और लोग हाय हाय करते घर लौटे तो सांझ हो चली। रामकली चटर्जी जैसे निष्पाप निष्कलंक आग से तेज आदमी के घर की आग लगी क्यों, इस पर चर्चाओं का अंत नहीं। और यह तो शुरुआत थी। इसके कई दिनों बाद ही दीन तारणी नहाकर लौटी और जी कैसा कर रहा है कहकर लकवा के शिकार हो गई। यह लकवा पातक रोग है। दीन तारणी के अजाना ना था यह। बेटे की तरफ ताककर आंसू कलंकित आंखों के इशारे से उन्होंने कातर निवेदन किया कि मुझे झटपट पार करो। रामकली ने पसीना पहुंचने के बहाने एक बार कपाल से हाथ लगाया और तीन दिन के बाद ही दीना तारणी चल बसी। उतने बड़े वैद्य होने के बावजूद अपनी माँ को नहीं बचा सके। इसके लिए उन्हें किसी ने दूसरा नहीं बल्कि दीन तारणी के भाग्य की धन्य धन्य कहने लगे। बूढ़ी खूब गई, ना भोगा ना किसी को भोगाया, ऐसी ही मौत तो चाहिए। टोले के बड़े बूढ़े ही बोले, और कैसे किसे हिम्मत है। रामकली के चाचा बड़े भाई तो भरसक उनके सामने ही नहीं आते, सामने आता है रासू। चाचा से वैद्य ही सीखता है, मगर वह चाचा को निराश ही करता है। रामकली कभी त्योरी चढ़ाते, कभी हंसकर कहते, तुझसे कुछ ना होगा रासू। और, और भी केवल रासू ही, कुंज के किस लड़के से क्या हुआ। पाठशाला जाकर अजीब अजीब खेलों को सोचने के सिवाय रासू के किसी भाई का दिमाग खुलते नहीं देखा गया। रासू ने तो फिर भी छात्रवृत्ति पास की, संस्कृत पाठशाला में भी कुछ दिन पढ़ा। गढ़न शक्ल बहुत कुछ चाचा जैसा, सामने खड़ा होता है तो आदमी जैसा लगता है, दूसरे भाई तो इस बात में भी नहीं। वैसे ही दिमाग में ना बैठे। बहुत बातों में रासू लेकिन रामकली का दायां हाथ है। दीनतारिणी के श्राद्ध का इतना बड़ा हंगामा जो हुआ, रासू ना होता तो रामकली को आफत ना होती। आप तो वे हविष्यान्न, त्रिसंध्या स्नान आदि बहुतेरे ने विधि निषेधों के बंधन में बंधे थे और कामकाज में रासू काफी समर्थ है। माँ के श्राद्ध में रामकली ने दान सागर किया। उस अवसर पर सत्यवती आई, नव कुमार भी आया। रासू ही लाने गया। दादी के मरने की खबर सुनकर सत्य का जी छटपटा रहा था। रासू को देखकर मानो उसने आसमान का चांद देखा। ऐसे समय में पिता ने रासू या गिरी या तातिन को नहीं भेजा, अच्छा किया। साढ़े तीन वर्ष के बाद यही पहली बार मैके आना हुआ। लेकिन सत्य के शरीर के अंतःपुर में उस समय और जो एक पहली संभावना की सूचना झलकी थी, यह क्या वह नहीं जानती थी कि समझ में नहीं पाई थी।
सत्या ना पाए, सौदा समझ पाई थी, लेकिन रणचंडी मामी को सहज सूचना से ही जताने की हिम्मत नहीं की उसने। सोचा और कुछ दिन बीतेंगे खुद ही समझेगी पुड़िया। ऐसे में दीन ताड़नी के मरने की खबर सौदा को डर लग गया। इस समय यह सोचा मामी से कहूँ ना कहूँ, आखिर तक नहीं कह पाई। ममता ने उसे कहने नहीं दिया, कहीं यह खबर सुनकर एलोकेशी बहू को जाने ना दे। आह, जब से आई है बेचारी लगातार यही है, अपनी बुद्धि से या चाहे जिसकी भी बुद्धि की दोष से हो, इसी बहाने जा पाए तो जाए, भगवान भला ही करेंगे। जाते वक्त सत्य का को केवल चेता दिया कि मैके जा रही हो, दिनों बाद आ, लेकिन सावधान, बंधी गाय छूटने के बाद जैसा उछलती है वैसी मत उछल कूद करना, मुझे वही शुबा हो रहा है। सोच हुई इस ढंग से ताक कर कि सत्य ने पूछा, क्या? साफ कहे बिना काम नहीं चलेगा, इधर तो पक्की घरनी हो, शुबा हो रहा है कि पेट में बच्चा बच्चा कुछ आया है, समझी, सावधानी से रहना। भय की खुशी, भय भय, लेकिन अजीब भय, अपने में किस एक अज्ञात रहस्य ने डेरा डाला है, यह सोचते ही रोंगटे खड़े हो जाते। बैलगाड़ी के अंदर बैठकर घूंघट में नव कुमार को सत्या ने बार बार देखा, वह मानो नया सा लगा। यह खबर उसे मिली, पता नहीं क्या होगी वह अवस्था। गाड़ी में खासा झकोरा लग रहा था। एक बार इसलिए चुप कह भी उठी, पालकी क्यों नहीं ले आए थे भैया? रासू ने अप्रतिभ होकर कहा, तकलीफ हो रही है, मैंने कहा था तो चाचा ने कहा, जरा आगा पीछा करके कही बोला, बोले काम काज का घर है, बहुत ही सगी संबंधी आएंगे, सभी को तो पालकी नहीं भेज पाऊंगा। इस पर भी मैंने कहा था और सब और बेटी जमाई एक हैं, तो बोले घर में जमाई भी तो एक नहीं है रासू, अब तू ही बता उन्हें कौन समझाए जाए। अनमने से में सत्य ने चुपचाप को जोर गले से ही कह दिया, इसमें समझने की क्या है बड़े भैया, सच ही तो है, जमाई तो सब बराबर हैं, अपने जमाई के लिए अपना बिराना करने से कैसे चलेगा, लेकिन पुन्नू का ब्याह तो अभी अभी हुआ है। बात को पूरी नहीं कर पाई। नव कुमार की मौजूदगी के ख्याल आते ही जीभ काटकर चुप हो गई। लेकिन सागर में बालू का बांध कब तक? फिर किसी समय बोल उठे, कितने प्रश्न, कितनी उत्सुकता, इस साढ़े तीन वर्षों के अरसे में कितनी घटनाएं घटी, जन्म मृत्यु की कितनी लीला हुई, कितने छोटे बड़े हो गए, कितनी कुमारियों की शादी हो गई। ये तथ्य कुछ कम मूल्यवान तो नहीं, यह सब तो जानना नहीं होगा। लेकिन तुम जरा भी नहीं बदले बड़े भैया, मुस्कुराकर सत्या ने कहा। और नव कुमार विगलित विस्मय से हंसी से उज्जवल हुए उस मुखड़े की ओर ताकता रहा। विस्मय ही तो सत्य का यह मुखड़ा उसने देखा ही कब। हंसने पर सत्या का मुखड़ा कैसा अनोखा लावण्य में उठता है, यही उसने कब जाना। सत्य के सवाल पर रासू भी हंसकर बोल उठा, इन्हीं कह दिनों में क्या बदलता है? कै दिन? सत्य को तो लग रहा है कि कितना युग युगांत पार हो गया। अचरज से फैली हुई आंखों में उसने कहा, कै दिन? कहते क्या हो बड़े भैया, साढ़े तीन साल कै दिन हुआ? साढ़े तीन साल? रासू फिर हंस उठा, इतने ही में साढ़े तीन साल हो गए? जो हो, सुनने में ही तो तीन साल लगते हैं, कैसे तो गुजर गए। सत्य ने सांस लेकर कहा, तुम्हारे क्यों न गुजरेंगे, आजाद आदमी, हमें ही लगता है जैसे एक जन्म पार किया। बाप के घर में कदम रखकर भी सत्य को वही लगा जैसे एक जमाना पार करके आए।